Okay, so class number seven पर आ गए आज अपने और देखते हैं। लास्ट क्लास मैंने कोई होमवर्क नहीं दिया था आप लोगों को, बट लास्ट क्लास में अपने ये बोल सकते हैं कि जो जो सम्स अपने किए हैं वो सारे के सारे सम्स बहुत ही इंपॉर्टेंट थे और वर्सेटाइल सम्स थे, कुछ नया सीखने को मिलेगा। क्या होता है ना कि जब चैप्टर अपने कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं मोनोटोनस हो जाता है यदि अपने सेम पेस पे चल रहे होते हैं, बट अपने यदि उसमें कुछ वेराइटीज़ मिल जाए, कुछ अलग तरह का मसाला मिल जाए तो अच्छा लगता है। एक अच्छे मतलब बोल सकते हैं कि जिन्हें प्रोफेशनल कोर्स जो भी कर रहे हैं तो डेफिनेटली उन्हें कुछ नया वर्सेटाइल सम्स, चैलेंजिंग सम्स से उन्हें अच्छा लगता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अपने बोल सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर जो अपने लास्ट क्लास में जो जो सम्स कवर किए वो सारे के सारे अच्छे थे और आज अपने बचे हुए सम्स को कोशिश करते हैं कि कवर कर लें। तो अपना एक बचा हुआ सम्स है question number twenty six. Question number twenty six देखेंगे अपने, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में क्या है, तो ये ट्वेंटी सिक्स तो कर चुके हैं अपने, लग रहा है ना, लास्ट क्लास ही हो गया था twenty six, twenty six last class हो गया था। तो अपने आगे करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स के आगे पहले छूटा हुआ ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव करेंगे। तो the following data were provided by the accounting records by Ryan Limited at the year end March thirty first two thousand ten. तो ये आपका for the year thirty first March two thousand ten आप बना रहे हो, ये ध्यान रखोगे। और उसके बाद आपका दिया हुआ है सेल्स दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, ऑपरेटिंग मार्जिन दिया हुआ है, यानी ये हो गया ग्रॉस प्रॉफिट। और उसके नीचे आपका operating expenses including depreciation expenses thirty seven thousand is one lakh forty seven thousand. Total आपका इनकम आ गया थर्टी वन थाउजेंड। और यदि आपका यहाँ पर देख सकते हैं कि इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पेड, इंटरेस्ट कितना पे किया है, तो आप जानते हैं कि इंटरेस्ट एक्सपेंसेस जो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ का है, interest income received, gains on sale of investment, ठीक है, और ये आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ हो गया, ये भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ हो गया, loss on sale of plant, ये भी आपका नॉन ऑपरेटिंग हो गया, कैंसिल होगा। एंड इनकम टैक्स पेड कितना है ये आ गया, ये आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया। और नेक्स्ट अपने कंपैरेटिव बैलेंस शीट भी दिया हुआ है, यानी कि ये पीएल था और ये बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में आप देख सकते हैं जो आइटम्स यूजुअल होता है वही है, प्लांट एंड प्लांट एसेट्स हैं और प्लांट एसेट्स के ऊपर एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन अलग से दिया हुआ है, ये कैरिंग अमाउंट है। फिर इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म बता दिया, करंट एसेट्स में इन्वेंट्री है, अकाउंट रिसीवेबल है, जैसे एज यूजुअल है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स भी दिया हुआ है, बीच का डिफरेंस आंसर होगा, प्रीपेड एक्सपेंसेस भी दिया हुआ है।
लाइबिलिटीज में शेयर कैपिटल है, इसके अंदर में भी चेंजेस रिकॉर्ड किया गया है। You can see 465 and 315। फिर रिजर्व एंड सरप्लस है एक चालीस और एक बत्तीस। बॉन्ड्स करंट लाइबिलिटीज में भी आपको दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर करंट लाइबिलिटीज के अंदर में accounts payable, accrued liabilities, income tax payable दिया हुआ है इस बार, ठीक है ना। थ्री थाउजेंड ओपनिंग में पेबल था, लास्ट में पाँच हज़ार है, यानी क्लियर है कि जो करंट ईयर में दो हज़ार देना बाकी था वो भी हमने नहीं दिया है। लास्ट ईयर का तीन हज़ार दिया और इस साल का हमने हाँ पाँच हज़ार नहीं दिया। तो आगे बढ़ते हैं सीधे एडजस्टमेंट। पहले जब एडजस्टमेंट होता है तो सबसे पहला अपना काम होता है एडजस्टमेंट को निपटाना, उसके बाद आगे जाते हैं। Analysis of selected account and transactions during nine ten given है। परचेज्ड इन्वेस्टमेंट फॉर सेवेंटी एट थाउजेंड, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आपने खरीदा है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में सेवेंटी एट थाउजेंड आएगा। Sold investment for one lakh two thousand, these investments cost ninety thousand, so बारह हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट के ऊपर प्रॉफिट है। आप देख ही सकते हैं इन्वेस्टमेंट खरीदने का एंट्री इन्वेस्टमेंट टू बैंक, दूसरा नंबर इन्वेस्टमेंट बेचने का एंट्री बैंक डेबिटेड होगा वन जीरो टू, इन्वेस्टमेंट क्रेडिट होगा नाइन्टी थाउजेंड एंड आपका जो प्रॉफिट हुआ वो प्रॉफिट हो जाएगा क्रेडिट ट्वेल्व थाउजेंड से। Purchase plant assets for rupees one lakh twenty thousand, plant account debited to bank हो जाएगा one twenty. Sold plant assets that cost ten thousand with accumulated depreciation two thousand for rupees five thousand, इसका जनरल एंट्री होगा बैंक अकाउंट डेबिटेड, ठीक है ना। और कितने बेचे हैं, फाइव थाउजेंड में बेचे तो bank account debited five thousand, accumulated depreciation account debited आपका कितना हो जाएगा टू थाउजेंड, ठीक है ना। एंड आपका प्लांट क्रेडिट हो जाएगा टेन थाउजेंड एंड थ्री थाउजेंड का आपका लॉस हो रहा है तो पी एन एल डेबिट होगा थ्री थाउजेंड। तो बैंक डेबिटेड फिर से बोल रहा हूँ five, accumulated depreciation two, loss यानी कि P N L debit three and assets plant credit होगा ten. Issued one lakh of bonds at face value in an exchange for plant asset on thirty first March two thousand ten. तो अपने एक लाख बॉन्ड्स इशू किए face value in exchange for plant assets, यानी कि प्लांट खरीदे हैं उसके बदले में अपने एक लाख रुपए का बॉन्ड्स इशू किए हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर टोटल प्लांट जो परचेज, यहाँ पे लिखा purchase plant assets for one lakh twenty thousand, तो उसमें से ये क्लियर हो गया कि अपने issued one lakh of रुपया bonds at face value in exchange for plant assets on thirty first March two thousand ten. तो इसका मतलब है कि अपने एक लाख रुपया बॉन्ड्स दिए, बाकी कैश दिए होंगे। Repaid fifty thousand of bonds at face value at maturity, यहाँ पे बॉन्ड्स का रिडेम्पशन भी हुआ है जिसका अपने फिफ्टी थाउजेंड दिए हैं। Issued fifteen thousand shares of rupees ten each, और अपने डेढ़ लाख रुपए का शेयर इशू किए हैं। And paid cash dividend eight thousand, अपने कैश डिविडेंड दिए हैं। Prepare cash flow statement using indirect method. तो ये सारा एडजस्टमेंट का इफेक्ट आपको डालना पड़ेगा, तब जाकर आपको सम्स बनाना है। मतलब सम्स करते समय इन सब बातों का ख्याल रखकर ही आपको सम्स करना है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव हेडिंग डाल देंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव करने जा रहे हैं अपने। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 25 पर, हेडिंग डालेंगे क्वेश्चन नंबर 25। फॉर्मेट बना लेंगे, एक पेज अपने पूरा का पूरा ऑलमोस्ट ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के लिए, और दूसरा पेज अपने जो बनाएंगे वो फाइनेंसिंग और इन्वेस्टिंग के लिए। Cash Flow Statement कब के लिए बना रहे हैं वो ईयर मेंशन कर देना पड़ेगा। थर्टी फर्स्ट मार्च 2010 के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पे लिखेंगे cash flow statement, cash flow statement for the year ended thirty first March 10। Figures भी चेक करेंगे कि एब्सोल्यूट फिगर है, हाँ एब्सोल्यूट फिगर है, मतलब rupees in thousand and lakhs नहीं है। एब्सोल्यूट फिगर का मतलब ये हुआ, अपने डायरेक्टली यहाँ पे डाल रहे हैं जो एब्सोल्यूट फिगर है वही। अब यहाँ पर जो आपको पता है वो आप डाल दीजिए, जो आपको यहाँ पर पता है वो क्या है। तो पहला आपको जो डालना है वो होगा आपका cash flow from operating activities, cash flow from operating activities, and B number होगा आपका, B number cash flow from investing activities, और सी होगा आपका cash flow from financing activities. साथ ही साथ अपने और भी जो स्टार्ट लिखते हैं वो भी लिख देना चाहिए। सबसे पहले आपको पता ही है कि अपने स्टार्ट करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स से, तो we should write here profit before tax. Profit before tax, उसके नीचे हेडिंग होता है adjustment for non cash and non operating items. ठीक है, तो ये आपको एडजस्टमेंट यहाँ पर करना है, non cash and non operating item. So next heading जो डालेंगे वो है आपका adjustment for, uh, changes in working capital. तो वो भी एक हेडिंग डाल के रखिए, adjustment for changes in working capital, for changes in working capital. ठीक है, अब हम लोग सम से स्टार्ट कर सकते हैं। इतना करने के बाद हमारा काम जो है वो अब हम लोग डायरेक्टली पुट कर सकते हैं, जो आइटम जैसे मिलेगा वैसे वैसे डालते जाना है, यही आपका काम है। कहीं ना कहीं अब अपने बोल सकते हैं कि अब मोनोटोनस हो गया, सब याद हो गया सर, अब करने की ज़रूरत नहीं है, आप छोड़ दो, हम खुद भी कर लेंगे। हाँ, ऐसा कर रहे हैं, मैं छोड़ सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको अच्छे तरीके से पता है कि आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पर दिखाई दे रहा है और वो फिगर है 23,000। यहाँ प्रॉफिट बिफोर टैक्स है 23,000, so you should start with this figure 23,000, क्योंकि इनकम टैक्स 7,000 आपने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, तब जाकर आउटर कॉलम में 16,000 है, तो you may write 23,000 profit before tax, आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं 23,000 से। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, अपने आगे क्या है वो भी देख लेते हैं। तो अपने जो यहाँ पर दिख रहा है वो items non cash non operating items यहाँ पे भी देख सकते हैं। Gain on sale of investment, loss on sale of plant यहाँ पे 3000 दिख रहा है, दिख रहा है ना यहाँ पर, loss on sale of plant 3000, loss on sale of plant 3000। तो loss on sale of plant 3000 यहाँ पर है, तो ये 3000 का आप इफेक्ट डाल सकते हैं कि यदि लॉस हुआ प्लांट के ऊपर तो आप प्लांट अकाउंट खोलिए, वर्किंग्स में प्लांट अकाउंट खोलिए, वर्किंग्स में अपने प्लांट अकाउंट बना रहे और प्लांट अकाउंट जो अपने को पता है वो अपने डाल रहे हैं। बाय लॉस होने से अपने बाय लॉस ऑन सेल लिखते हैं, by loss on sale 3000 है, प्लांट अकाउंट में ये 3000 गया, तो उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इफेक्ट और डालेंगे तो आपका loss on sale of, uh, plant के कारण प्रॉफिट कम हुआ होगा, तो यहाँ पर आप loss on sale of plant को एड बैक करोगे, तो loss on sale of plant 3000 ये एड बैक होगा।
नेक्स्ट देख सकते हैं gains on sale of investment बारह हज़ार। इन्वेस्टमेंट में बहुत सारा एडजस्टमेंट था, इसलिए इन्वेस्टमेंट का भी लेजर खोलते हैं। तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट में यहाँ पर अपने इन्वेस्टमेंट का लेजर खोल ले रहे हैं। इन्वेस्टमेंट अकाउंट में आप दिखा देंगे to PNL profit and loss account या टू गेन्स कितने का है गेन्स वो देखिए बारह हज़ार का है, तो आप यहाँ पे बारह हज़ार दिखाएंगे। सिंस ये प्रॉफिट पीएनएल में ले रखे हैं बट नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स है तो ये वहाँ से हटाना पड़ेगा। तो आप पीएनएल के अंदर में जाएंगे और वहाँ पर आप इसे एलिमिनेट करेंगे। तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रॉफिट या gains on sale of investment, sale of investments, और gains on sale of investment है कितना वो यहाँ से एलिमिनेट करना है, that is twelve thousand. इसके कारण प्रॉफिट बढ़ा हुआ होगा, यहाँ से आपको माइनस करना पड़ेगा। ये हो गया आपका दूसरा नंबर। इंटरेस्ट इनकम रिसीव्ड देख लीजिए, इंटरेस्ट इनकम रिसीव्ड सिक्स थाउजेंड। अब इंटरेस्ट इनकम रिसीव्ड तो आप जानते हैं कि ये नॉन ऑपरेटिंग है, छः हज़ार रुपये। तो इंटरेस्ट इनकम रिसीव्ड आप पीएनएल में एडजस्टमेंट करेंगे, इंटरेस्ट इनकम रिसीव्ड। अब इस सिक्स थाउजेंड के कारण प्रॉफिट हमारा बढ़ा हुआ होगा तो अपने को प्रॉफिट को कम करना पड़ेगा। दूसरा इफेक्ट इस सिक्स थाउजेंड का कहाँ पर आएगा, तो बोलते हैं छः हज़ार रुपये हमारा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आ जाएगा, interest income received, interest income received six thousand. तो इंटरेस्ट इनकम रिसीव्ड छः हज़ार है, यहाँ पर ये सोर्स हो जाएगा, इसलिए अपने ओपन रखे, ब्रैकेट में नहीं डाले। नेक्स्ट है इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पेड ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। अब ये इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पीएनएल में अपने तेईस हज़ार दिखा रखे हैं, तो ये तेईस हज़ार यदि अपने पीएनएल में दिखाए हैं तो वहाँ से हटाना पड़ेगा और फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में जाएगा। तो इंटरेस्ट पेड यहाँ पे लिखेंगे इंटरेस्ट पेड ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, यहाँ पर एप्लीकेशन होगा और नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स में इसे एडजस्ट करेंगे, इंटरेस्ट पेड 23,000, इसके कारण प्रॉफिट कम हो गया है, तो इसे अपने को प्रॉफिट में ऐड बैक करना पड़ेगा। देखो रिवर्स करते हुए जा रहे हैं, एक एक आइटम्स को अपने एडजस्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है आपका अदर इनकम, यहाँ पर दिखा रहा है अदर इनकम कितना है वो देखते हैं। तो यहाँ पर अदर इनकम एंड एक्सपेंसेस का बताया, ये टोटल 31,000 आया। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में इंक्लूडिंग डेप्रिसिएशन यहाँ पर अपने को 37,000 दिख रहा है, तो अपने डेप्रिसिएशन को कैंसिल करेंगे 37,000, अपने यहाँ पर डेप्रिसिएशन दिखाएंगे, डेप्रिसिएशन 37,000 एड बैक होगा। एंड अलग से प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का लेजर भी खुलेगा प्लांट अकाउंट के नीचे या उसके पैरेलल भी खुल सकते हैं, खोल सकते हो आप। तो यहाँ पर आप लिखो provision for depreciation, provision for depreciation, और इस बार जो पीएनएल में चार्ज हुआ वो बाई पीएल 37,000 का फिगर आपने लिखा, बाई पीएल 37,000 का फिगर आपने लिखा। नेक्स्ट मूव करते हैं, इसके बाद क्या है आगे बढ़ेंगे और लिखा हुआ है ऊपर की तरफ जा रहे हैं, कंप्लीट कर लें पहले। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बाकी कुछ नहीं बोला हुआ तो अपने उसे कैंसिल नहीं करेंगे, मान लेंगे उतना है। और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ठीक है, सेल्स ठीक है, कोई इशू नहीं है यहाँ तक अपना। तो अपने ये सब ओके हो गया, कहानी ख़त्म। इनकम टैक्स पेमेंट है, आ, खर्चा है 7,000। कहीं देखेंगे कि प्रोविज़न फॉर टैक्स अकाउंट है भी या नहीं है, यदि है तो उसका अपने एडजस्टमेंट करेंगे इनकम टैक्स पेबल का, ठीक है ना। तो इनकम टैक्स पेबल दिया हुआ 3000 और आप देख सकते हैं कि वहाँ पर आपका अल्टीमेटली क्या किया हुआ है, एडजस्टमेंट किया हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अपने जो इनकम टैक्स पेबल है आप देख सकते हो 3000 ओपनिंग में पेबल है और लास्ट में इनकम टैक्स पेबल अपने को दिखाई दे रहा है 5000 और इनकम टैक्स प्रोविज़न। तो इनकम टैक्स पेबल जो है वो समझो कि आपका लाइबिलिटीज़ है, तो 3000 आपका है और आपका पीएल में आपने इनकम टैक्स चार्ज किया हुआ है, दिखाई दे ही रहा है 7000 का, तो 3000 प्लस 7000 टोटल हो गया 10000, देना था 5000 आपने नहीं दिया है, लास्ट में बचा हुआ इनकम टैक्स पेबल। तो that means कि 7 plus 3 10, 10 minus 5, 5000 was paid during the year. तो Cash Flow Statement में आप यहाँ पर लिखोगे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ का लास्ट सेकेंड लास्ट आइटम होता है इनकम टैक्स पेड, तो आप यहाँ पे लिखोगे income tax paid, income tax paid फाइव थाउजेंड, ठीक है। और अपने प्रॉफिट बिफोर टैक्स 23 से स्टार्ट किए हैं तो कोई इशू नहीं है, वो तो income tax provision add back करते, 16 से स्टार्ट करते तब जाके 7 एड बैक करते तो 23 आ जाता, बट अपने तो स्टार्ट ही किए हैं 23 से तो कोई इशू नहीं आने वाला। तो ये देखिए 23,000 ही है अपना स्टार्टिंग प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो 16 प्लस 7 भी करेंगे तो 23 आएगा, but income tax paid during the year 5,000 का ही कैश आउटफ्लो हुआ है for the purpose of tax. इसका मतलब हमने अभी पीएल का हर आइटम का इफेक्ट डाल दिया। अब हम लोग बैलेंस शीट के बारे में सोचेंगे और बैलेंस शीट में शुरू में आप देख सकते हैं कि इनिशियली आपका बैलेंस शीट के अंदर में प्लांट शुरू में फाइव लाख फाइव थाउजेंड है, लास्ट में सात लाख पंद्रह हज़ार है। सिंस प्लांट एसेट्स आपने लेजर खोला हुआ है तो आप वहाँ पे जाके पोस्ट कर दीजिए, कहानी कम सोचना है, सोचना ज़्यादा नहीं पड़ेगा, सीधा फाइव लाख फाइव थाउजेंड आप डालेंगे तो आप यहाँ पर आ जाइए और प्लांट अकाउंट में आएंगे और प्लांट अकाउंट में आप लिखेंगे to balance brought down five lakh five thousand, by balance carried down seven lakh fifteen thousand, this one seven lakh fifteen thousand. Next है प्रोविजन का भी बैलेंस है, तो opening balance was 68,000, closing 103। Provision is a liability, तो आप लिखेंगे by balance brought down 63,000, 68,000, 68,000 and to balance carried down, और to balance brought carried down हो जाएगा एक लाख तीन हजार, एक लाख तीन हजार, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन का कहानी ओवर। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। आ, आगे में है क्या, इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट आप देख सकते हैं कि 1,27,000 है और शुरू में तो वो बैलेंस इन्वेस्टमेंट का भी लेजर खोले हैं, वहाँ पे 1,27,000 लिख दीजिए इन्वेस्टमेंट अकाउंट में। To balance brought down 1,27,000 और क्लोजिंग बैलेंस है आपका 1,15,000।
One lakh fifteen thousand. Next आ जाएंगे, इन्वेंट्री है आपका वन टेन से वन फोर्टी फोर हो गया, तो इन्वेंट्री जो है आपका चेंजेस हो रहा है कितने से, तो एक लाख दस हज़ार से एक लाख चौ-, चौ-, चौवालीस हज़ार होने का मतलब है थर्टी फोर थाउजेंड से इंक्रीमेंट हो रहा है। सो थर्टी फोर थाउजेंड से जो आपका इन्वेंट्री बढ़ रहा है उसे आप, अ, लीजिए। तो आप चेंजेस इन करंट एसेट जो है आप वो लेंगे, चेंजेस इन करंट एसेट्स या वर्किंग कैपिटल में जो लेंगे तो इंक्रीज इन इन्वेंट्री यहाँ पे डालोगे, इंक्रीज इन इन्वेंट्री 34,000। और ये अच्छे तरीके से पता है कि यदि इन्वेंट्री बढ़ता है तो एप्लीकेशन होगा, रुपया लगेगा, तभी तो आपका इन्वेंट्री बढ़ेगा, अदरवाइज इन्वेंट्री क्यों बढ़ेगा। नेक्स्ट बात करेंगे इन्वेंट्री के बाद जो दिया हुआ है उसकी बात कर रहे हैं अपने, तो इन्वेंट्री के बाद नेक्स्ट है आपका अकाउंट्स रिसीवेबल 55 से 47 हो गया, तो आपका डिक्रीज हुआ 8,000 से 8,000, तो आपका 8,000 से ये सोर्स हो गया, तो आप लिखेंगे डिक्रीज इन अकाउंट रिसीवेबल्स 8,000, ये सोर्स हो गया। नेक्स्ट है आपका कैश, कैश तो आंसर ही होगा। प्रीपेड एक्सपेंसेस 5,000 से 1,000 हो गया, इसका मतलब है 4,000 से प्रीपेड एक्सपेंसेस कम हुआ, ये सोर्स है, तो decrease in prepaid expenses, decrease in prepaid expenses 4,000, 4,000 से आपका प्रीपेड एक्सपेंसेस डिक्रीज हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, आगे क्या है वो भी देख लेते हैं। और तो यहाँ पर अपना जो है वो asset side over share capital में है। शेयर कैपिटल में आप देख सकते हैं 315 से 465 होने का मतलब है कि there was an issue of shares. तो शेयर कितना इशू हुआ, बीच का डिफरेंस है 1,50,000 और इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, पहले इन्फॉर्मेशन चेक करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है इशूड 15,000 शेयर्स ऑफ रुपीज़ 10 ईच। तो ये तो नहीं लिखा है कि शेयर इशू किए हैं कैश, अ, अ, अगेंस्ट एसेट और या कुछ समथिंग एल्स, तो इसका मतलब है ये कैश में ही इशू हुआ होगा। तो अपने यहाँ पे फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे issue of equity shares, financing activities में लिखेंगे issue of equity shares 1,50,000, issue of equity shares 1,50,000।
ये सोर्स होगा बिकॉज इससे कैश इनफ्लो होगा। नेक्स्ट आएंगे, आइटम वाइज ही चल रहे हैं, यानी कि बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड अभी एनालिसिस कर रहे हैं। This is done. Reserve and surplus है, तो रिजर्व एंड सरप्लस का अपने एनालिसिस कर लेते हैं। एक बत्तीस से एक चालीस होने का मतलब है कि आपका कैसे आया वो आपको एनालिसिस होना चाहिए। तो अपने को पता है कि एक लाख बत्तीस हज़ार है, प्रॉफिट बचा था सोलह हज़ार, देख लीजिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स सोलह, तो सिक्सटीन थाउजेंड ऐड करेंगे वन थर्टी टू से तो वन फोर्टी एट हो जाएगा, बट यहाँ पे एक चालीस है तो आठ हज़ार कहाँ गया, तो आठ हज़ार कहीं ना कहीं देखते हैं और आठ हज़ार का कोई इन्फॉर्मेशन है क्या। तो कैश पेड डिविडेंड ये रहा पॉइंट नंबर एट में, पेड कैश डिविडेंड एट थाउजेंड। तो ये सब चीज़ अपने आप एनालिसिस करना पड़ता है, लिख के दे दिया है और क्रॉस वेरीफाई हो जाता है। यदि क्वेश्चन साइलेंट रहे तो इस तरह का एजम्पशंस लेके खुद ब खुद पे करके दिखाना पड़ता है। तो कैश डिविडेंड पेड आपका हो जाएगा फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में डिविडेंड पेड, डिविडेंड पेड एट थाउजेंड, ये आपका एप्लीकेशन होगा। इसका मतलब हम लोगों ने पीएल का भी एनालिसिस कर लिया कि हमारा रिजर्व एंड सरप्लस एक बत्तीस एक चालीस कैसे हुआ, तो उसका कहानी क्लियर। नेक्स्ट है बॉन्ड्स टू फोर्टी फाइव से टू नाइन्टी फाइव हो गया, तो बीच का डिफरेंस पचास हज़ार का बॉन्ड्स इंक्रीज हुआ है। अब ड्यूरिंग द ईयर बॉन्ड से रिलेटेड कहानी भी है, वो कहानी पहले देखेंगे कि क्या कहानी है, तब जाकर उसका एनालिसिस परफेक्ट बैठेगा। कहाँ पर है बॉन्ड्स वो ढूंढो। तो लिखा हुआ है कि आपका रीपेड फिफ्टी थाउजेंड और bonds at face value at maturity पचास हज़ार का बॉन्ड्स रिडीम्ड हुआ। तो इसका मतलब है यदि अपने बॉन्ड्स अकाउंट खोलें तो ज़्यादा स्टोरी क्लियर होगा। मैं आपके लिए खोल दे रहा हूँ, मेरे, मेरे को कोई इशू नहीं था, बट आपके लिए एक समझने के लिए बॉन्ड्स अकाउंट यदि ओपन कर लेते हैं तो ज़्यादा आपके लिए क्लियर रहेगा, सोचना कम पड़ेगा। फॉर एग्जांपल ओपनिंग बैलेंस टू फोर्टी फाइव है and bonds is the liability, तो लाइबिलिटीज हैव क्रेडिट बैलेंस, तो आप लिखोगे बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, तो आपने यहाँ पर लिखा बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन और ये है आपका ओपनिंग टू लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो आप यहाँ पे टू फोर फाइव ट्रिपल ज़ीरो लिख दिया एंड फिर आपका हो जाएगा आपका टू बैलेंस कैरिड डाउन जो कि है two lakh ninety five thousand, two lakh ninety five thousand, तो ये टू लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड आ गया बॉन्ड्स का। क्लियर है, ये टू लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड।
हाँ जी, तो हमने अभी जब लेजर खोल लिया तो सोचने का कोई प्रॉब्लम नहीं होता, फिर बाद में बॉन्ड से रिलेटेड एडजस्टमेंट करेंगे। और यदि जब हमें लेजर नहीं खोलते तो पूरा स्टोरी क्लियर होना चाहिए कि इसके साथ क्या-क्या हो रहा है और कंक्लूजन हो जाना चाहिए। तो अभी तो अपने अब लेजर खोल लिए तो कहानी खत्म, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका करंट लाइबिलिटीज में 43 से 50 हो गया, तो इंक्रीज इन अकाउंट्स पेबल लिखेंगे। इंक्रीज इन अकाउंट्स पेबल कितने का इंक्रीमेंट आया वो भी देखो। 43,000 से 50,000 होने का मतलब है कि there was an increment by 7,000, तो 7,000 का इंक्रीमेंट दिख रहा है, तो 7,000 रुपया सोर्स हो गया। भाई लाइबिलिटीज़ बढ़ा तो कैश फ्लो हुआ होगा तभी जाके लाइबिलिटीज़ बढ़ा, तो ये 7,000 आपका क्या हो गया अल्टीमेटली, ये 7,000 आपका हो गया सोर्स। अकाउंट्स पेबल के बाद आपको जो दिख रहा है वो है एक्रूड लाइबिलिटीज़, एक्रूड लाइबिलिटीज़, और वो है 9,000 से 12,000 हो गया, ये भी इंक्रीज हुआ, तो आप लिखेंगे increase in accrued liabilities, increase in accrued liabilities कितना 3,000, दिस बिकम्स सोर्स, ये भी आपका सोर्स ही है 9,000 से 12,000, सो ये आपका सोर्स हो गया। नेक्स्ट है आपका इनकम टैक्स पेबल, तो ऑलरेडी हम लोग इसे कंसिडर किए थे, याद करो 5,000 ऐड कर दिए थे ओपनिंग पेबल, और जो टैक्स प्रोविज़न आया था वो था आपका कितना 7,000, इनकम टैक्स आपका प्रोवाइड हुआ था 7,000, तो 7,000 प्लस 5,000 12,000, और 12,000 में लास्ट में 3,000 रह गया, तो इसका मतलब है 12,000 माइनस 3,000 9,000 पेड हुआ। अपने कुछ फिगर इंटरचेंज कर दिए थे, तो यहाँ पे 9,000 इनकम टैक्स पेड आएगा, यहाँ पर इनकम टैक्स पेड 9,000 करिए, ठीक है ना, 9,000 होगा इनकम टैक्स पेड का फिगर, ठीक है। 5,000 प्लस आपका 7,000 12,000 हो गया आपका ओपनिंग बैलेंस में आपका ड्यूरिंग देर जो प्रोविज़न बनाया टैक्स का वो एड बैक हो गया, और माइनस जो लास्ट में आपने पेड नहीं किया तो 3,000 आपने पे नहीं किया, तो टोटल इनकम टैक्स आपने पेड कितना किया वो निकल आया, दैट इज 9,000। अब इसके बाद दे रहा है analysis of selected accounts and transactions during 9-10, तो अपने जितना ऊपर से देख के कि सारा कर चुके हैं और बाकी लेजर खोलें। एडजस्टमेंट है purchase investment for 78,000, so investment का लेजर अपने खोले हैं और अभी डबल इफेक्ट डालेंगे। परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट आप हेडिंग डालेंगे, इन्वेस्टमेंट परचेज या परचेज इन्वेस्टमेंट, 78,000, और ये आपका क्या हो जाएगा outflow, 78,000 will be your outflow. Next है ये 78,000 दूसरा जगह पे भी जाना चाहिए, तो सिंस आप इन्वेस्टमेंट लेजर खोले हो तो इन्वेस्टमेंट लेजर में टू बैंक करके जाएगा 78,000। नेक्स्ट आते हैं, इसके बाद क्या है तो बोलते हैं ये 78 के बाद नेक्स्ट है आपका sold investment for 1,02,000, this investment cost 90,000। तो इन्वेस्टमेंट आपने बेचा है 1,02,000 में, तो 12,000 का प्रॉफिट है। ये 12,000 का प्रॉफिट तो ऑलरेडी रिकॉर्डेड है जो कि पीएल से मिल गया था। आपको केवल और केवल यहाँ पे दिखाना है बाय बैंक 1,02,000 में आपने जो बेचा वो दिखाइए। 90,000 का investment you sold it for 102, तो आपका बैंक इनफ्लो हुआ 102 और जो प्रॉफिट है वो पीएनएल में जा चुका है पहले ही। तो अभी 1,02,000 जो बेचे हैं वो आपको इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज़ में दिखाएँगे, sale of investment, sale of investment, और ये सोर्स होगा 102 and triple zero, this is source. तो पॉइंट नंबर 1 हो गया। पॉइंट नंबर 2 हो गया परचेज प्लांट एसेट्स फॉर 1,20,000। सो आपने प्लांट 1,20,000 का खरीदा है और यहाँ पे एक बात और लिखा हुआ है कि आपने इसके लिए बॉन्ड्स इशू किया है, वो पॉइंट नंबर 5 पढ़िए। तो issued 1 lakh of bonds at face value in exchange for plant assets on 31 March 2010। तो इसका मतलब है कि अपने जो प्लांट खरीदे हैं उसके बदले में अपने बॉन्ड्स इशू किए हैं, तो प्लांट अपने खरीदे हैं 1,20,000 का, तो अपने क्या हो जाएगा, प्लांट अकाउंट में जाएँगे और लिखेंगे to bank and to bonds, to bonds अपने इशू किए 1 लाख का और टू बैंक 20,000, टोटल 1,20,000 का है ना। तो आपने परचेज किया है प्लांट 1,20,000, जिसमें आपने कैश में दिया 20,000 और बॉन्ड से चुकाया 1 लाख, तो बॉन्ड्स में आप लिखेंगे बाय प्लांट, बाय प्लांट, और कितने का आपने खरीदा तो 1 लाख रुपए का प्लांट खरीद लिया, और 20,000 जो आपने बैंक से पेमेंट किया है उसका इफेक्ट आप दिखाएँगे, आ, किसमें, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में दिखाएँगे। आपने 20,000 रुपये का प्लांट खरीदा तो purchase of plant, purchase of plant ट्वेंटी थाउजेंड इसके लिए कैश आउटफ्लो हुआ। तो दैट मीन्स कि अपने एडजस्टमेंट नंबर फोर कर लिए, नहीं थ्री कर लिए, purchase plant assets for 120 और issued 1 lakh of bonds at face value in exchange for plant assets on 31st March 2010। तो ये अपने कर लिए। अभी sold plant assets that cost 10,000 with accumulated depreciation 2,000, यानी 10,000 कॉस्ट है, 2,000 उसके ऊपर एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन है फॉर रुपीज़ 5,000। तो अपने इसका वैल्यू हो गया 8,000 और 8,000 का चीज़ 5,000 में बेच दिए, तो there was a loss of 3,000। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग प्लांट अकाउंट बनाए ऑलरेडी और प्लांट अकाउंट में वो 3,000 रुपया ऑलरेडी आया हुआ है लॉस ऑन सेल, केवल बाकी एंट्री होना बाकी है। तो बाय बैंक 5,000 में आपने बेचा है और बाय प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन 2,000 देना दिखाना बाकी है। टोटल इधर में देख सकते हैं क्रेडिट हुआ 8,000 ही, क्योंकि 10,000 ही, बिकॉज 10,000 का प्लांट बिका है। अब रिस्पेक्टिव एंट्री जो है आपको डाल देना पड़ेगा कहाँ पर, तो आपको, आ, लॉस, आ, ये प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन में लिखना पड़ेगा टू प्लांट 2,000, और ये जो आपने सेल किया ना 5,000 रुपये का, तो ये आपका अल्टीमेटली इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा sale of plant, sale of plant 5,000, और ये सोर्स होगा आपका सेल ऑफ प्लांट 5,000 और this will be your source. तो आई थिंक अपने अब बोल सकते हैं कि adjustment number 4 done, because adjustment number 4 अपने कर लिए, इसके अंदर में जो चीज़ था वो तो अपने कवर कर लिए। Sold plant that cost 10,000 with an accumulated depreciation of 2,000 for rupees 5,000, issued, uh, 1 lakh of bonds at a face value, ये भी 5 नंबर भी कर चुके हैं। 6 नंबर है repaid 50,000 of bonds at face value at maturity, तो 50,000 का बॉन्ड्स रिडीम किए हैं, ये नहीं दिखाए हम लोग। तो रिडीम करना बॉन्ड्स आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटीज हो गया। यहाँ पे लिखेंगे redemption of bonds, redemption of bonds 50,000, और ये एप्लीकेशन, और बॉन्ड्स अकाउंट में जाएंगे और बॉन्ड्स में लिखेंगे आप टू बैंक, ठीक है, टू बैंक और 50,000।
आगे तो बॉन्ड्स का भी कहानी खत्म। Issued fifteen thousand shares of ten each, तो शेयर्स इशू करा चुके हैं अपने। पेड कैश डिविडेंड आठ हज़ार करा चुके हैं, तो सारा हो गया। अब रूल्स कहता है कि जो आपने एक्स्ट्रा लेजर खोला है पहले उसे बंद करिए, तब जाकर आप कंक्लूड करिएगा। यहाँ पर अपने एक्स्ट्रा लेजर एक बॉन्ड्स खोले हैं, चलिए इसको कंप्लीट कर दें। This side total is three lakh forty five thousand, credit side total and debit side total is also three lakh forty five thousand. That means अब कुछ भी मिसिंग नहीं है, कंक्लूजन हो गया। अभी आपका प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट को देखेंगे, इसमें क्या आ रहा है balance. Provision for depreciation account को देखेंगे, इसमें क्या बैलेंस आ रहा है, तो इस इधर में आ रहा है एक लाख पाँच हज़ार, उस साइड में देखिए कितना आ रहा है जीरो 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 फाइव, एक लाख पाँच हज़ार। इसका मतलब है प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का भी एनालिसिस बैठ गया, आप कुछ भी नहीं करना है। प्लांट अकाउंट को आप बैलेंस करेंगे और इसका देखेंगे कि क्या आ रहा है, तो इधर में आपका टोटल है पाँच लाख छः लाख पच्चीस हज़ार डेबिट साइड टोटल, और क्रेडिट साइड टोटल कितना है, ज़्यादा है, तो पाँच हज़ार प्लस तीन हज़ार प्लस दो हज़ार प्लस सात लाख पंद्रह हज़ार, ठीक है, टोटल हो गया सात लाख पच्चीस हज़ार। तो अपने इधर सात पच्चीस लिख दिए और सात पच्चीस से माइनस करेंगे कितना, छः पच्चीस, तो माइनस पाँच लाख पाँच हज़ार माइनस एक लाख बीस हज़ार, टोटल एक लाख रुपए का शॉर्टेज आ रहा है। तो अपने एज्यूम करेंगे कि परचेज हुआ कैश में, बैलेंसिंग फिगर एक लाख, तो एक लाख रुपए का अपने प्लांट परचेज किए हैं। तो प्लांट आप इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे परचेज ऑफ प्लांट एक लाख रुपए कैश में, परचेज ऑफ प्लांट एक लाख रुपए कैश में, एक लाख रुपए कैश में। परचेज ऑफ प्लांट क्या हो गया, एप्लीकेशन। नेक्स्ट आएंगे एक्स्ट्रा लेजर और क्या खुला हुआ, सॉरी उधर तो जरूरत नहीं है, इधर चलेंगे। एक्स्ट्रा लेजर में और क्या है हमारा, तो प्लांट अकाउंट के बाद इन्वेस्टमेंट अकाउंट है। इन्वेस्टमेंट अकाउंट को भी बैलेंस करके देखेंगे, कुछ मिसिंग हो तो निकल कर आएगा। तो आपका वन लाख ट्वेंटी सेवन है प्लस ट्वेल्व थाउजेंड है प्लस सेवेंटी एट थाउजेंड है, इधर का टोटल दो लाख सत्तर हज़ार, उधर में मतलब debit side total two one seven आ रहा है और क्रेडिट साइड टोटल भी आप देख लो क्या आ रहा है, टू वन सेवन ही आ रहा है क्या, तो माइनस, हाँ दो लाख सत्रह हज़ार ही तो आ रहा, एक सौ पंद्रह माइनस एक सौ दो, ठीक है। तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं बचा, that means कि एनालिसिस is, is done. तो सारा हो गया हमारा analysis, investment account, plant account, provision for depreciation account, bonds account, ये सारा हमने कर लिया। तो अभी अपने करेंगे क्या अब, तो बोलते हैं इसके बाद हमारा कुछ बचता नहीं है, एवरीथिंग is done. अब हम लोग सीधा सम्स पे अटैक करेंगे कि भाई चलो यहाँ पे एक एक करके अपने कंप्लीट करते हैं, एक एक स्टेप निकालते हैं क्या है ये। तो 23,000 प्लस 3,000 26,000 माइनस 12 माइनस 6 अठारह हज़ार माइनस अठारह हज़ार plus 23,000 plus 37,000, total is equal to 68,000, total is equal to 68,000। 68,000 में अब इधर का एडजस्टमेंट कर देते हैं तो माइनस थर्टी फोर थाउजेंड, ठीक है, और 12 19 22 और इसमें 22,000 ऐड होगा तो टोटल ये रिजल्ट हो गया 56,000 और 56,000 से 9,000 लेस होगा तो 47,000 हो गया आउटर कॉलम में आफ्टर टैक्स के बाद का फिगर 47,000। इसके बाद आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आ जाइए। इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में क्या आ रहा है, तो इन्वेस्टिंग में है 6,000 पॉजिटिव माइनस 78,000, एक लाख दो हज़ार positive minus 20,000 plus 5,000 minus 1 lakh 85,000 application आ रहा है तो 85,000 विद इन ब्रैकेट एंड नेक्स्ट हो जाएगा आपका 23,000 नेगेटिव, तो एक लाख पचास हज़ार पॉजिटिव है, उससे 23,000 नेगेटिव है, 8,000 नेगेटिव है, पचास हज़ार नेगेटिव है, तो आपका टोटल जो पॉजिटिव बचा वो है 69,000। अभी अपने A plus B plus C कर देते हैं, क्या रिजल्ट आ रहा है वो लिखेंगे A plus B plus C। तो 69 पॉजिटिव है और पॉजिटिव था इधर में आपका 47, तो प्लस 47 टोटल एक लाख सोलह हज़ार और माइनस करना है 85,000 तो पॉजिटिव बचा 31,000, तो ये रिजल्ट आ रहा है 31,000। और ना 31,000 में opening cash and cash equivalent अपने को ऐड करना है, तो बैलेंस शीट देखिए आपका ओपनिंग बैलेंस है कैश पंद्रह हजार, लास्ट में फोर्टी सिक्स आना चाहिए तो फिफ्टीन थाउजेंड ऐड करेंगे। Opening cash and cash equivalents fifteen thousand, तो closing cash and cash equivalents के बराबर आ गया फोर्टी सिक्स थाउजेंड। तो आप यहाँ पे लिख देंगे closing cash and cash equivalents forty six thousand, ठीक है। तो ये सम भी हो गया अपना। सम नंबर था ये कितना आपको पता ही है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव हो गया। नेक्स्ट सम से मूव करेंगे। अब अपना नेक्स्ट सम्स क्या है वो देखते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स हो चुका है ऑलरेडी आपका, ट्वेंटी सिक्स हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं और सम नंबर है ट्वेंटी सेवन इसके बाद, ठीक है। ट्वेंटी सेवन काफ़ी एडजस्टमेंट है ट्वेंटी सेवन में और कोई इशू नहीं है, हम लोग अब बड़ा बड़ा सम्स कर चुके हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ऑलमोस्ट अब आज लग रहा है कि चैप्टर यहीं पे ओवर हो जाएगा, तो कोई इशू नहीं है। चैप्टर यहाँ पर अपना कंप्लीट करेंगे। तो ट्वेंटी सेवन नंबर स्टार्ट करते हैं आज का आ, क्लास वहीं पर ट्वेंटी सेवन में क्या है वहाँ से स्टार्ट करो। From the following information prepare cash flow statement, देख सकते हैं। As per A S three for Banjara limited using direct method आपसे डिमांड कर रहा है, यानी कि अपने को जो बनाना है वो डायरेक्ट मेथड को लेकर बनाना है। बैलेंस शीट जो दिया हुआ है वो यहाँ पर थर्टी फर्स्ट मार्च 2010 को दिया हुआ है, 2010 और 9 आप देख सकते हैं करंट ईयर का डेटा पहले है और प्रीवियस ईयर का डेटा बाद में। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा एसेट्स है, फिर टोटल एसेट्स दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर सारा एसेट्स ही है, कोई इशू नहीं है। और इसके नीचे सारा लाइबिलिटीज़ है, अपने उसके चक्कर में अभी नहीं पढ़ रहे हैं कि क्या है क्या नहीं है, आ, बाद में देखेंगे। अभी अपने सीधा मूव कर जाएंगे कि भाई एडिशनल इन्फॉर्मेशन यदि मिल जाए तो पहले एडिशनल इन्फॉर्मेशन को अपने कंसिडर करेंगे। फिर यहाँ पर आपको पीएनएल भी बना हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर आपको profit before tax, net profit after extraordinary items है ये three five three zero after extraordinary items है। तो यहाँ पर आपका बिफोर एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स निकालना हो तो net profit before tax and extraordinary items ये है थ्री थ्री नाइन जीरो। तो अपने को ये थ्री थ्री नाइन जीरो से मतलब है net profit before taxation and extraordinary items three three nine zero, so इससे करेंगे।
फिर दे रहा है एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन में क्या बोला हुआ वो पढ़ लीजिए, यही हमारे लिए मेन काम का है। इसे पहले करके फिर अपने इफेक्ट डालेंगे। तो लिखा हुआ है an amount of 250 raised from the issue of share capital, ठीक है। तो अपने शेयर कैपिटल जो यहाँ पर लेकर आए हैं वो 250 का जो डिफरेंस है that is from the issue of share capital and further 250 was raised from the long term borrowings, और लॉन्ग टर्म बोरोइंग से ढाई। अब ऑब्वियस है यदि आपका शेयर कैपिटल के अंदर में डिफरेंस देखना पड़ेगा कि शेयर कैपिटल में डिफरेंस कितने का है, तो शेयर कैपिटल में 250 का ही एग्जैक्ट डिफरेंस है, तो वो आपका नीचे में कहानी क्लियर हो गया पहला नंबर पॉइंट में। और लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में भी 250 का डिफरेंस है क्या, देखना पड़ेगा। तो ये रहा लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, और लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स जो है वो 1040 और 1110, इसका एनालिसिस कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, तो that means कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में और भी कहानी होगा, वो आगे पढ़कर अपने को मालूम चलेगा कि और क्या कहानी है स्टोरी। तो अभी अपने यहाँ इसे छोड़कर इसके आगे बढ़ेंगे, मतलब इसे पढ़ लिए, यदि मिल जाता कंक्लूजन हो जाता well and good, otherwise brain में ये चीज़ को एक बार रख लो। Interest expenses was 400 of which 170 was paid during the period 100। तो इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 400 है, 170 इसी साल पे किए during the period, 100 relating to interest expenses of the prior period was also paid during the year, 100 ही नहीं पे किए, टोटल 270 पे किए। करंट ईयर के लिए 170 पे किए, लास्ट ईयर के लिए 100 पे किए। तो ड्यूरिंग द ईयर आपने इंटरेस्ट कितने का पेमेंट किया है, 270 का पेमेंट किया है। अब देखो पीएनएल में 400 इंटरेस्ट एक्सपेंसेस होगा, ये देख लीजिए इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 400, उसका नीचे ब्रेकअप बता दिया कि 400 खर्चा जरूर है, बट अपने पेमेंट जो है वो 170 किए हैं फॉर द करंट ईयर, और 100 अपने पेमेंट किए हैं इंटरेस्ट का आ, रिलेटिंग टू प्रायर पीरियड। तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में आपका 270 ही आएगा, 400 नहीं आएगा। डिविडेंड पेड वर 1200, आपने ड्यूरिंग द ईयर डिविडेंड 1200 का दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है tax deducted at source on dividend received included in the tax expense of 300 for the year amounted to rupees 40। तो वो रहेगी जो टैक्स आपको दिखाई दे रहा है ना, tax deducted at source on dividend received, जो डिविडेंड मुझे मिला है उसके ऊपर टीडीएस कट किया गया, including the tax expenses of 300। तो जो आपका 300 का खर्चा दिखाई दे रहा है ना, उसमें 40 का खर्चा बेसिकली जो डिविडेंड इनकम हुआ है उसके ऊपर है। तो अपने अच्छी तरीके से जानते हैं, इनकम जहाँ उससे रिलेटेड खर्चा भी वहीं, ऑपरेटिंग इनकम होता तो उससे रिलेटेड टैक्स ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में। और यहाँ पर एक्सपेंसेस जो है वो किसके ऊपर है, तो बोलते हैं डिविडेंड इनकम के ऊपर है, तो ये टैक्स भी कहाँ पर जाएगा, तो बोलते हैं ये टैक्स एक्सपेंसेस भी आपका चला जाएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में, क्योंकि ये डिविडेंड इनकम भी आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा। तो जो ऊपर में टैक्स एक्सपेंसेस 300 दिखा रखा है ना, मतलब पीएल स्टेटमेंट में जाके देखोगे तो यहाँ पर आपको इनकम टैक्स का खर्चा 300 यहाँ दिखा रखा है। आप देखो ये 300 हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये जो 300 आपको दिख रहा है ना, ये आपको 300 जो इस जगह पे दिखाई दे रहा है उसी के बारे में बता रहा है कि इसके अंदर में अल्टीमेटली फोर्टी जो है वो आपका आएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में एंड 260 जो है वो आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ का पार्ट है, ठीक है। उसके बाद क्या है पढ़ लेते हैं। During the period enterprise acquired fixed assets for rupees 350। इस साल नया फिक्स एसेट्स खरीदा गया है 350 का, तो 350 का फिक्स एसेट्स दिखा दोगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Fixed assets debited to bank हो जाएगा। The payment was made in cash, और साफ साफ ये भी बोल ही रहा है कि आपने पेमेंट जो किया है वो कैश में किया है, तो कोई इशू नहीं है। 350 payment was made in cash. Entry हो गया fixed assets account debited to bank account, तो कोई कहानी यहाँ है नहीं। <clears throat> नेक्स्ट है plant with original cost 80, accumulated depreciation 60 was sold for 20। तो आप देख सकते हैं 80 का ओरिजिनल कॉस्ट है, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन है 60, तो उसका बुक वैल्यू आ जाएगा 20, वाज सोल्ड फॉर 20, आपने उसे 20 में बेचा, so neither profit nor loss, आपने जितना बुक वैल्यू था उतना में ही बेचा है, बट एंट्री हो जाएगा आपका bank account debited 20, accumulated depreciation 60 to plant 80। Sundry debtors and syndicators include amount relating to credit sales and credit purchase only, मतलब ये एक इन्फॉर्मेशन है कि आपका जो क्रेडिटर्स और डेटर्स है that is only because of the trade activities, उसमें और कोई भी हमारा आइटम्स जुड़ा हुआ नहीं है। तो एक तरह से अपने बोल सकते हैं कि हमारे लिए जस्ट एक इन्फॉर्मेशन काम कर रहा है, इसके लेकर अपने को कोई भी एड लेस वगैरह कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। सो फॉर्मेट सबसे पहले ड्रॉ कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 27 का नंबर डाल दिया, देन अपने यहाँ पे फॉर्मेट ड्रॉ कर रहे हैं। एक पार्ट में सम्स को डायरेक्ट मेथड बनाएंगे और इनडायरेक्ट मेथड से भी बना सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन कुछ बोला है बनाने के लिए, उस हिसाब से बनाना होगा। यूजिंग डायरेक्ट मेथड डिमांड कर रखा है, तो दैट्स वाई अपने को डायरेक्ट मेथड से बनाना है, तो ज़्यादा स्पेस नहीं लगेगा, आप एक ही पेज में हो जाना चाहिए, ठीक है ना। तो अपने लिखेंगे Cash Flow Statement, हेडिंग डाल दीजिए Cash Flow Statement for the year ended thirty first March two thousand ten. देखना पड़ेगा कि रुपया का सिंबल क्या है, रुपीज़ इन थाउजेंड है। Yes it is mention rupees in thousand, यहाँ पर ये मेंशन किया हुआ है, देख सकते हैं। तो रुपीज़ इन थाउजेंड अपने मेंशन कर देंगे कि फिगर्स सारा अपने थाउजेंड में ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आगे बात करें तो आगे बस सम्स देखना है, पुट करना, बट उससे पहले अपना हेडिंग्स डालने का काम हो जाना चाहिए कि ये ए है, ये बी है, ये सी है। पार्ट ए आप अच्छी तरीके से जानते हैं क्या चीज़ के लिए होगा। तो cash flow from operating activities, ये पार्ट ए हो गया। और बहुत बड़ा नहीं रखेंगे क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट मेथड कर रहे हैं, इसलिए आपका बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए। मिडिल में लिख देंगे कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज, और फिर अपने थर्ड पार्ट होगा C number cash flow from financing activities, cash flow from financing activities. तो बस ये तीन पार्ट में हमें करना है। जो जो इन्फॉर्मेशन है और कुछ लेजर खोलना पड़ेगा या वर्किंग्स करना होगा तो वर्किंग्स करेंगे। आ, स्टार्ट करते हैं सीधा। अपने को डायरेक्ट मेथड करना है तो ये तो बैलेंस शीट है और इसके बाद ये आपका इन्फॉर्मेशन है सेल्स का। सेल्स ये क्रेडिट सेल्स अज्यूम करेंगे, एक एक करके सलटाते हैं। सेल्स ये क्रेडिट सेल्स है तो कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स निकालना पड़ेगा। तो वर्किंग करेंगे, सबसे पहला वर्किंग कर रहे हैं कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स के लिए। तो हेडिंग डाल दिया कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स। कैसे निकलेगा कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स? बहुत सिंपल है, opening debtors plus sales minus closing debtors. तो आप देख लीजिए कि सेल्स तो फिगर पता है थर्टी थाउजेंड सिक्स फिफ्टी, ये रहा सेल्स का फिगर आपको पता है थर्टी थाउजेंड सिक्स फिफ्टी, तो ये आप लिख दोगे थर्टी थाउजेंड सिक्स फिफ्टी प्लस करना है आपको ओपनिंग डेटर्स। तो ओपनिंग डेटर्स आपको बैलेंस शीट से मिल जाएगा, बैलेंस शीट में जाइए और एसेट्स के अंदर में सन्ड्री डेटर्स आपको मिल जाएगा। तो ये रहा सन्ड्री डेटर्स, और सन्ड्री डेटर्स आपका क्लोज में है सेवनटीन हंड्रेड और ओपनिंग में है ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है ना। ये फिगर आपको समझ में आ ही रहा है। सन्ड्री डेटर्स ओपनिंग है आपका 1200, क्लोजिंग है 1700, तो प्लस होगा 1200, प्लस होगा आपका 1200 और माइनस होगा 1700, प्लस होगा 1200, माइनस होगा 1700 एंड फाइनली आपका आंसर यहाँ पर आएगा। तो देख लीजिए कितना आता है, कैलकुलेटर चलाएंगे आप, कैलकुलेटर में क्या आ रहा है वो देख लीजिए। 30,650 प्लस 1200 माइनस 1700, तो रिजल्ट आ रहा है, देख लीजिए सही कर रहे हैं अपने सन्ड्री डेटर्स, ये ओपनिंग है 1200, ठीक है, नहीं उल्टा हो गया, ओपनिंग ये है और ये क्लोजिंग है, तो पहला फिगर यहाँ पर आपका प्रीवियस ईयर का है। तो ये डेट का ध्यान हमेशा रखना है, जैसे मैंने शुरू में भी आपको बताया था कि डेट का ख्याल रखना है। तो ओपनिंग फिगर यहाँ पर आपका जो दिया हुआ है डेटर्स का, वो देख लीजिए क्या दिया हुआ है, सॉरी अपने सब दूसरा देख लिए, ये है ओपनिंग फिगर, ये है क्लोजिंग फिगर। तो ओपनिंग डेटर्स अपना 1200 ही है और क्लोजिंग डेटर्स अपना 1700 है, तो 1200 ऐड हो गया सेल्स के साथ और 1700 लेस हो गया। So this is equals to 30,150। 30,150 आपका कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स है। अब ये जो कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स मिल गया, आप जाकर पुट कर देंगे collection from debtors, collection from debtors आप पुट कर दीजिए यहाँ पर। कितना आ रहा है कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, लिखो collection from debtors that is three zero three zero one five zero. कहाँ से आया? वर्किंग नोट 1 बोलेंगे, रेफर करो, वर्किंग नोट 1 रेफर करने बोल देंगे। नेक्स्ट आ जाइए पी एल, पी एन एल में है अपने, पी एन एल में जो आइटम कंप्लीट कर लिए उसको मार्क कर दे रहे हैं कि this is done. Cost of sales है, इससे अपने परचेजेस निकालेंगे, तो वर्किंग करके परचेजेस निकालना है। तो वर्किंग में जाइए, नंबर 2 परचेजेस निकाल रहे, क्रेडिट परचेजेस आपको कैलकुलेट करना है। तो क्रेडिट परचेजेस कैसे आएगा आपको वो देखो। क्रेडिट परचेजेस आता है आपका, आपको अच्छे तरीके से पता है, opening stock plus purchases minus closing stock is equal to C O G S होता है, cost of goods sold. Question में सी ओ जी एस आपको पता है, कॉस्ट ऑफ सेल दिया हुआ ना 26,000, दिस वन, तो आपको ये पता है कि ये रिजल्ट 26,000 आपको मालूम है। ओपनिंग इन्वेंट्री आपको मालूम है, क्वेश्चन में आप ओपनिंग इन्वेंट्री देख सकते हैं। तो बैलेंस शीट में जाइए, ओपनिंग इन्वेंट्री आपको देखने मिलेगा, इन्वेंट्रीज आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। कहाँ पे मिलेगा इन्वेंट्रीज, तो इन्वेंट्रीज ये रहा, इन्वेंट्रीज ओपनिंग इन्वेंट्रीज है 1950, तो क्लोजिंग इन्वेंट्रीज है 900, तो 1950 पुट कर रहा हूँ, वही यहाँ पर आप फिगर डाल दीजिए 1950, उफ 1950, परचेज नहीं मालूम, रहने दीजिए। क्लोजिंग इन्वेंट्री आपको मालूम है दैट इज 900, तो माइनस 900, देयरफॉर परचेजेज निकल आएगा आपका, परचेजेज इक्वल्स टू 26,000 माइनस 1950 प्लस 900। तो कैलकुलेटर चलाएंगे, क्या रिजल्ट आ रहा है वो लिख दीजिए, 26,000 minus 1950 plus 900, the resulting figure is 24,950। Resulting figure is 24,950। तो रिजल्टिंग फिगर आपको यहाँ पे 24,950 दिख रहा है। अब हमें परचेजेस मिल गया and this is assume to be credit purchase, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ बोला हुआ नहीं कि कैश में कितना खरीदे, तो this is entire purchase should be taken that it was made on credit basis. तो यहाँ पे आपको क्रेडिट परचेजेस मिल गया 24,950। नेक्स्ट अपने जब परचेजेस मालूम चल गया तो पेमेंट टू क्रेडिटर्स निकाल लेंगे। तो तीसरा नंबर वर्किंग होगा आपका payment to creditors. Payment to creditors कैसे निकालोगे उसकी बात करें तो opening creditors plus purchases minus opening creditors plus purchases plus purchases minus closing creditors. हमें परचेजेस नहीं मालूम था, हमने वर्किंग करके निकाला। Opening creditors was given, balance sheet में आपको दिखाई देगा कि ओपनिंग क्रेडिटर्स है कितना, तो जस्ट चेक, यहाँ पर आपको सन्ड्री क्रेडिटर्स दिखाई दे रहा है कि 150 है और 1890 है। सन्ड्री क्रेडिटर्स यहाँ पर आपको दिख रहा है 150 है और 1890 है, यानी ओपनिंग फिगर 1890 है और क्लोजिंग 150 है, तो 1890 ऐड होगा, 1890 ऐड होगा, प्लस परचेजेस 24950 ऐड होगा, माइनस जो क्लोजिंग क्रेडिटर्स है 150 वो लेस होगा, रिजल्टिंग फिगर क्या आया वो देखो, तो 1890 plus 24950 minus 150, the resulting figure is 26,690। तो पेमेंट टू क्रेडिटर्स कितने का हुआ ये निकल आया 26,690। तो अपने ऊपर में लिखेंगे payment to creditors, payment to creditors 26690। अभी पीएल में और जाएंगे क्या है देखते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हम लोग जहाँ पर है उसकी बात करें। अब ग्रॉस प्रॉफिट कहानी ख़त्म। अब ये डेप्रिसिएशन वगैरह इससे हमें कोई मतलब नहीं है, डेप्रिसिएशन तो नॉन कैश होता है और डायरेक्ट अप्रोच चल रहा है। हमें वो खर्चा देखना है जो ऑपरेटिंग नेचर खर्चा है और वो हमें दिखाना है। एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सेलिंग एक्सपेंसेस लेना है। 910 का पेमेंट हुआ तो कहीं पर भी administrative and selling expenses check करेंगे, करंट लाइबिलिटीज़ या करंट एसेट्स में कहीं ज़्यादा तो नहीं दे के रखे और कहीं कम तो नहीं है। तो करंट ये मैं लाइबिलिटीज चेक कर रहा हूँ, sundry creditors, interest payable, income tax payable, long term debts यहाँ पर तो नहीं है। और करंट एसेट्स में चेक कर रहा हूँ, sundry debtors, interest receivable, inventories, investments, fixed assets, accumulated depreciation, fixed assets net, यानी कि यहाँ पर भी नहीं है। That means ये क्लियर हुआ कि ड्यूरिंग the year अपने 910 का administrative and selling expenses occurred भी हुआ और पेमेंट भी किए, तो 910 अपने दोनों जगह ही दिखा देंगे। तो आप यहाँ पे लिखेंगे payment of what, payment of admin, admin and selling expenses, administrative and selling expenses 910। ये जो हो गया ना, ये प्रॉफिट हमारा, और तो कोई खर्चा यहाँ पे और चेक कर लेते हैं क्या इंटरेस्ट एक्सपेंसेस है 400। तो ये इंटरेस्ट एक्सपेंसेस आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि इसका इफेक्ट जो होगा वो आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में आएगा, इंटरेस्ट इनकम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा, डिविडेंड इनकम आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा, net profit before taxation and extraordinary items आ गया। फिर एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स है ये आएगा हमारे काम का, insurance proceeds from earthquake disaster settlement ये आएगा हमारा, and net profit after extraordinary items हो गया, इनकम टैक्स, तो इनकम टैक्स भी हमारा जो है वो काम का है, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सॉल्व ये करना पड़ेगा। तो ये हमारा जो है ना कैश फ्लो आ गया एक तरह से, किसके बाद उसकी बात करते हैं। तो before extraordinary items and income tax payment, तो 30,150 माइनस 26690 माइनस 910, तो 2550।
क्या लिखेंगे? 2550। ये 2550 जो है ये आपका है, आ, cash flow before income tax and EOI, extraordinary items. अब आपको पता ही है यहाँ पर इनकम टैक्स पेमेंट लेना है आपको, इनकम टैक्स पेड जो ऑपरेटिंग आइटम्स के लिए इनकम टैक्स पेड किए हैं वो यहाँ पर आपको अब लेस करना है। तो अभी इनकम टैक्स पेड कितना होगा वो देख लेते हैं। इनकम टैक्स पीएनएल में प्रोविज़न किया गया, आप देख सकते हैं कि इनकम टैक्स का प्रोविज़न पीएनएल में 300 है। अब हमें संग संग ये चेक करना पड़ेगा कि पहले से मेरा इनकम टैक्स लायबिलिटीज़ या प्रोविज़न कितना था। तो आप देख सकते हैं कि इनकम टैक्स पेबल यहाँ पर है और चेक करते हैं इनकम टैक्स पेबल शुरू में 1000 था और लास्ट में 900 है, 400 है। तो इसका मतलब है ड्यूरिंग द ईयर हमने कितना टैक्स पेड किया वो निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपने लिखेंगे इनकम टैक्स पेड का वर्किंग कर रहे हैं, वर्किंग नोट नंबर 4। तो working note number 4 income tax paid, income tax paid ये वर्किंग कर रहे हैं अपने, और इस वर्किंग में अपने डिटेल्स में डालेंगे कि अपना ओपनिंग, आ, कितना है, 1000 है। तो income tax paid is equal to 1000, जो क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग ओपनिंग आउटस्टैंडिंग है, प्लस ड्यूरिंग द ईयर आपने 300 का, आ, प्रोविज़न बनाया जो कि पीएल में हमें दिखाई दे रहा है, तो 1000 प्लस 300 और फ्रॉम देयर जो ओपनिंग में आपका प्रोविज़न है वो माइनस करना पड़ेगा। यदि कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ लिख सकते हैं ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, यहाँ पर लिख सकते हैं क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं प्रोवाइडेड इन पीएल। तो सीधी सी बात है, 1000 आपका पहले से ही बाकी था, 300 और आपने क्या किया, प्रोवाइड किया पीएल के अंदर में, टोटल हो गया 1300। उसमें से आपका क्लोजिंग जो है आउटस्टैंडिंग वो है 400, माइनस करेंगे तो टोटल 1300 माइनस 400 is equal to payment हो गया 900। This is equal to 900,000। अभी 900,000 जो हम लोग पेमेंट कर रहे हैं तो अपने को पता है, एक लाइन हम लोग पढ़े थे उसको फिर से पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है। नंबर 4, यहाँ वाला पॉइंट पढ़ेंगे। नंबर 4 क्या बोल रहा है? नंबर 4 में tax deducted at source on dividends received included in tax expenses of 300 for the year amounted rupees 40। तो जो भी मेरा डिविडेंड इनकम हुआ है उसके ऊपर मेरा क्या किया गया है, टैक्स डिडक्ट किया गया।
तो जो डिविडेंड इनकम है उसके ऊपर टीडीएस डिडक्ट किया गया, तो डिविडेंड जो मेरा होगा उसमें 40 कट के हमको मिला है और ये जो टोटल हमने टैक्स पेड किया है उसके अंदर में ये 40 इंक्लूडेड है। सो दिस इज एक्चुअली हमारा डिविडेंड इनकम के ऊपर है, तो दैट मीन्स कि ये हम हमारा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ है। तो यदि कोई इनकम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा तो उससे रिलेटेड टैक्स भी कहाँ पर आएगा, वो भी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आएगा। So this 40 will be recorded where in the investing activities. तो आप ना इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में ये लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा आउट ऑफ, यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा out of 900,000 tax paid 40,000 was tax on dividend income, dividend income. Hence 40,000 should be taken, should be taken under investing activities. ठीक है, जहां पर मैंने शुरू में बताया था मम्मी जाती है वहां छोटा बच्चा भी जाता है, मम्मी को फॉलो करता है, वैसे यहाँ पर डिविडेंड इनकम जहां जाएगा उससे रिलेटेड तो आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में टैक्स एक्सपेंसेस कितना जाएगा। Therefore tax paid on operating activities is equals to 900 minus 40 is equals to 860,000. अब 860 आप इनकम टैक्स पेड आप तो जानते ही हैं कि सेकंड लास्ट आइटम है, तो इनकम टैक्स पेड यहाँ पर आप 860 लिख देंगे, 860, और 40 जो इनकम टैक्स पेड है वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में चला जाएगा। Tax paid on dividend income, this is 40. Tax paid on dividend income 40.
अब आ जाएंगे पीएनएल में, आ जाइए फिर से पीएनएल में और क्या बचा हुआ है, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो कर रहे थे उसी पे आते हैं। हम लोग कहाँ तक पहुँच चुके हैं, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस है ये 400, तो इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 400, इंटरेस्ट पेड कितना है ये निकालना पड़ेगा, ये वाला भी कंप्लीट कर लेते हैं। इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 400 है तो इंटरेस्ट पेड कितना वो निकालना पड़ेगा, तो वर्किंग करेंगे इंटरेस्ट पेड नंबर 5 वर्किंग करेंगे, ठीक है ना। तो अपने अब आगे बढ़े, यहाँ तक तो हो गया, चलो आगे अपने सम से बढ़ते हैं, किस जगह पर खड़े हैं। तो नेक्स्ट है अपना जो कि यहाँ पर दिया हुआ है इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 400। ये इंटरेस्ट एक्सपेंसेस का भी कहानी क्लियर कर लेते हैं कि interest expenses 400, during the year interest expenses payment कितना हुआ वो निकालना पड़ेगा। कैसे निकलेगा तो इससे रिलेटेड देखेंगे कि कहीं आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड तो नहीं है। ये एक्रूअल बेसिस में पीएनएल में दिखाई दे रहा है 400। अभी हम लोग बैलेंस शीट चेक करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इंटरेस्ट से रिलेटेड कुछ है या नहीं है। तो बैलेंस शीट के एसेट साइड में अपने चेक करते हैं, fix assets, accumulated fix assets नहीं, इंटरेस्ट पेबल है, आप देख सकते हैं यहाँ पर interest payable 100 and 230 current year, मतलब कि लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग था 100, लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग था 100 और करंट ईयर का बाकी है आपका 230। तो इंटरेस्ट पेबल हमारा ये है, तो आप इंटरेस्ट एक्सपेंसेस निकाल सकते हो। तो नंबर 5 वर्किंग होगा, नंबर 5 वर्किंग होगा इंटरेस्ट एक्सपेंसेस, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस। और इंटरेस्ट एक्सपेंसेस कैसे आएगा उसकी बात कर रहे हैं हम लोग। तो सिंपल है, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस लाने के लिए आपको क्या करना है, जो इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पीएनएल में दिख रहा है वो ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, तो आप चाहें तो लिख लीजिए opening outstanding plus expense for the year, expense for the year और माइनस करना है क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग। अभी ओपनिंग आउटस्टैंडिंग है कितना वो देख लीजिए। तो इंटरेस्ट पेबल शुरू में है 100, तो 100 लास्ट में है 230 और इंटरेस्ट एक्सपेंसेस जो पीएनएल में दिया हुआ वो हमें चाहिए, तो पीएनएल में दिया हुआ 400, तो आप लिखेंगे प्लस 400, तो 100 प्लस 400 500 माइनस 230 is equals to कितना हो जाएगा 270। तो 500 हमारा hundred plus 400 500 minus closing outstanding 230 रहा। सो बैलेंस जो है वो अपने इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पेड निकाल रहे थे, तो 270 was the payment made during the period. So 270 का पेमेंट जो हमारा आया उसका इफेक्ट देना पड़ेगा, ये आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आ जाएगा इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पेड। तो फाइनेंसिंग में लिखेंगे इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पेड, Interest expenses paid 270, 270। ये 270 है क्या? तो हमने पेमेंट किया है ड्यूरिंग द पीरियड, उसका ये डिटेल्स है। आगे बढ़ेंगे, इंटरेस्ट इनकम दिया हुआ 300, तो इंटरेस्ट इनकम यदि 300 है, इससे रिलेटेड एडजस्टमेंट देखेंगे कि है या नहीं है। तो current assets, current liabilities, interest income का देख लीजिए है या नहीं है। यस है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इंटरेस्ट रिसीवेबल, शुरू में तो कुछ नहीं है और लास्ट में आपका 100 है, इसका मतलब है कि लास्ट वाला मिला नहीं। तो इंटरेस्ट रिसीव्ड कैसे निकलेगा? ये 100 आपको नहीं मिला और टोटल इंटरेस्ट आपको मिलना चाहिए था कितना, आ, 300। सो ये रहा यहाँ पर 300, तो 300 माइनस 100, तो इसके लिए वर्किंग भी नहीं कर रहे, डायरेक्टली लिख ले रहे हैं कि आपको इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आ जाएगा interest income received, interest income received 300 है माइनस 100, तो 200 अपने को मिला और ये सोर्स है हमारा, 200 मिला तो ये सोर्स है हमारा। अभी नेक्स्ट हमारा है डिविडेंड इनकम। तो डिविडेंड इनकम भी आपको दिखाई दे रहा है, डिविडेंड इनकम है कितना 200, जिसमें से 40 टीडीएस काट के मिला तो 160 मिला। हम लोग यहाँ पर टैक्स ऑन डिविडेंड इनकम अलग से माइनस कर दिए हैं, तो डिविडेंड इनकम पूरा दिखाना पड़ेगा, या तो आप नेट करके भी दिखा सकते थे। यदि नेट करके दिखाएँगे तो डिविडेंड इनकम आपको कैसे दिखाना पड़ता है, 200 माइनस 40, 160। और या तो आप 200 दिखाए तो 200 यदि पॉजिटिव है और 40 नेगेटिव है तो ऑटोमेटिकली आउटर कॉलम में 160 ही आ रहा है, इफेक्टिव वही है। आप चाहें तो ऐसे दिखा सकते हैं, मैं अल्टरनेटिव करके दिखा रहा हूँ, ये नहीं शो करके, ये नहीं शो करके आप ऐसा दिखाएँगे 200 में से 40 डिडक्ट करके आपको 160 मिला। This may be the way to show it, और जो हम लोग किए हैं वो भी वे है, एक ही बात है, ultimate effect will remain same. तो 200 आप दिखा दिए डिविडेंड इनकम। पीएनएल का अभी एनालिसिस चल रहा है और क्या बचा, net profit before taxation and extraordinary items. Extraordinary items में और क्या है वो देख लीजिए। Insurance proceeds from earthquake disaster settlement 140 आपको मिला है, तो insurance proceeds from earthquake disaster settlement आपको लिखना पड़ेगा ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स में। और अपने मान लेंगे कि ये रिसीव हो गया है क्योंकि बैलेंस शीट में कहीं से अलग से ड्यू दिखाई नहीं रहा है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स। क्या लिखेंगे, extraordinary items, extraordinary आइटम्स, और एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स में आप लिखेंगे insurance claim, insurance claim for earthquake disaster, ठीक है। तो आपको कितना मिला है 140, तो आप 140 यहाँ पे दिखाएंगे, 140 सोर्स। ये हो गया आपका पीएनएल का अभी एक्सप्लेनेशन चल रहा है, मतलब एनालिसिस चल रहा है। नेक्स्ट आ जाएंगे पीएनएल में और क्या है, net profit after extraordinary items खत्म, इनकम टैक्स का हम लोग कर चुके हैं, नेट प्रॉफिट 3230 हो गया। चलिए अभी अपने क्या करेंगे, आ, जो एडिशनल इंफॉर्मेशन है उसको देखते हुए, उसको लेते हुए बैलेंस शीट के आइटम्स को एनालिसिस करेंगे और कंक्लूड करेंगे। जैसे an amount of 250 was raised from the issue of share capital, इतना हमने पढ़ा, एनालिसिस किया और शेयर कैपिटल में 250 का ही डिफरेंस है, तो ये हमारा हो गया। तो अपने यहाँ पे लिखेंगे issue of share, financing activities में लिखेंगे इशू ऑफ शेयर्स, क्या लिखेंगे, इशू ऑफ शेयर्स 250, ठीक है, 250। एडजस्टमेंट पढ़ेंगे और क्या है number 2, and further 250 was raised from long term borrowings. Long term borrowing से अपने 250 रेज्ड किए, तो इसका मतलब है कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स को चेक करो है कितना, लॉन्ग टर्म डेट है ये 1040 है आपका शुरू में, अभी है 1110। तो इसका मतलब है कि आपने बोरोइंग्स किया तो ये तो फिगर यदि 250 ऐड करते हैं 1040 के साथ तो हो जाएगा 1290, बट 1290 तो है नहीं, तो इसका मतलब है बोरोइंग्स तो हुआ है बट साथ में रीपेमेंट भी है। तो आप ना वर्किंग करके रीपेमेंट ऑफ बोरोइंग फंड्स आप निकालेंगे। Number 6 working repayment of long term debt, कैसे निकलेगा repayment of long term debt, तो ओपनिंग आउटस्टैंडिंग आपको लिख देना पड़ेगा। तो ओपनिंग डेट था 1040, तो मैं लैंग्वेज में लिख दे रहा हूँ opening due plus new borrowings minus closing due is equals to क्या होगा आपका, तो ओपनिंग ड्यू आपको पता ही है कि कितना था, वो आपको देख के यहाँ पे डालना है। तो ओपनिंग ड्यू वाज 1040, तो आप लिखेंगे 1040 प्लस न्यू बोरोइंग्स नीचे में आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन वो रहा 250 और माइनस आपका क्लोजिंग बैलेंस बता रहा है ट्रिपल वन जीरो, यही है ट्रिपल वन जीरो, यस। तो अभी आपका रीपेमेंट वाला फिगर निकला है 1040 प्लस 250 और minus triple one zero is equal to हो गया 180। तो अपने 180 रीपेमेंट किए, तो इसका मतलब है अब फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में जाकर आपको क्या लिखना है, इशू लोन रेज्ड या long term, long term loan borrowed 250, तो ये सोर्स हो गया। एंड रिडेम्पशन ऑफ, और साथ में लिखेंगे एक और redemption of long term borrowings, working note number 6, और अमाउंट जो आया वो 180 आया और ये एप्लीकेशन होगा, 180 is the application. Next move करेंगे तो अपने नेक्स्ट क्या है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन कर रहे हैं और I think पहला नंबर एडजस्टमेंट हम लोग कंप्लीट कर पाए। अभी दूसरा नंबर है जिसे हम लोग कर चुके हैं, interest expense was 400 of which 170 paid during the year for the period. Interest expenses अपने किए थे, interest expenses of the prior period was also paid during the year, तो ये अपने आप हम लोग किए थे। देखो इंटरेस्ट एक्सपेंसेस कैसे निकाले थे कि अपना शुरू में क्या आउटस्टैंडिंग था उसके साथ हमने during the year interest expenses जोड़ लिया और लास्ट में क्या आउटस्टैंडिंग है, इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपने 270 जो पेमेंट किया है उसका भी ब्रेकअप दिखाना होगा। देखिए इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 270 होगा हम लोग का पहले से 270 होना चाहिए फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में, देखिए है पहला नंबर ही आइटम दिख रहा है आपको, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस 270 ब्रैकेट में है। तो ये एडजस्टमेंट हम लोग खा पी चुके हैं, ऑलरेडी ख़त्म कर दिए, सो इसके बारे में भूल जाइए, कुछ भी नहीं करना है। डिविडेंड पेड वर 1200, तो ये हम लोगों ने शायद कंसिडर अभी तक नहीं किया है। डिविडेंड पेड 1200, तो डिविडेंड पेड वर 1200, तो अभी डिविडेंड पेड 1200 अपने को दिखाना पड़ेगा फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में। डिविडेंड पेड दूसरा इम्पैक्ट इसका पड़ेगा कहाँ पर, तो बोलते हैं सेकेंड इफेक्ट इसका आएगा अल्टीमेटली जो आपका ओपनिंग रिजर्व एंड सरप्लस का बैलेंस है and closing reserve and surplus का बैलेंस है, उसके बीच का डिफरेंस ये 1200 आ, उसके, आ, उसको अफेक्ट करेगा। तो अपने मान रहे हैं वो सब सही गिरा है, नहीं टैली करेगा तब जाके दिमाग लगाएँगे, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है आना है। तो number 3 done. Number 4 tax deducted at source, dividend received including in tax expense of 300। तो नंबर 4 भी हम लोग कर चुके हैं ना, याद करो जो, आ, टीडीएस वाला बात था अपने उसका इफेक्ट डाल चुके हैं, तो नंबर 4 भी हो गया। Number 5, during the period the enterprise acquired fixed assets for 350, the payment was made in cash. तो आपने फिक्स एसेट्स यदि 350 का किया है तो चलिए एक बार फिक्स एसेट्स का एनालिसिस कर लेते हैं क्या है। तो यहाँ पर है आपका फिक्स एसेट्स, ये रहा फिक्स एसेट्स एट कॉस्ट, ये है शुरू में, ये है लास्ट में। तो पहले एनालिसिस करते हैं 1910 प्लस परचेजेस जो बोला हुआ वो इसके साथ जोड़ दीजिए, ऐड करेंगे तो ड्यूरिंग द ईयर बोला परचेज किए 350, यहाँ पे बोला हुआ है 350, ऐड कर दिए तो टोटल हो गया 2260 और क्लोजिंग फिगर है वो है आपका 2180, तो माइनस 2180, तो 80 का आपने इन्वेस्टमेंट बेचे थे क्या कोई, ये भी चेक करना पड़ेगा कि क्या कोई इन्वेस्टमेंट बेचे थे अपने। तो ऊपर में तो नहीं है इन्फॉर्मेशन, बट नेक्स्ट एडजस्टमेंट में दिखाई दे रहा है। Plant with original cost 80 and accumulated depreciation 60 was sold for 20। तो इसका मतलब सारा कहानी क्लियर हो गया, तो लेजर बनाने का ज़रूरत नहीं है। तो जब स्टोरी क्लियर होता है तो आप चाहे मतलब बहुत सिंपल स्टोरी है और समझ बड़ा है तो स्किप कर सकते हैं, अदरवाइज तो वर्किंग करके दिखाना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर आपका फिक्स एसेट जो है ना आपने परचेस किया है 350 का, तो चलिए अब वो 350 दिखाएँगे। फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में purchase of fix assets, purchase of fix assets दिखाएँगे, परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट्स कितने का है परचेज ऑफ फिक्स्ड एसेट्स, तो जो बोला हुआ है वो लिख दीजिए। 350 का आपने फिक्स्ड एसेट्स खरीदा तो you will write 350 application, और the payment was made in cash ये हो गया। अब plant with original cost 80 and accumulated depreciation 60 was sold for 20, तो सेल ऑफ प्लांट आपको दिखाना पड़ेगा जो आपने बेचा है 20 में, तो यहीं पर आएगा सेल ऑफ प्लांट, ब्रैकेट में लिख सकते हो फिक्स्ड एसेट्स 20 और ये सोर्स होगा, आपने प्लांट बेचे हैं। अभी उसके ऊपर जो एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन है उसका एनालिसिस हो जाएगा। कैसे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आ, जो फिक्स्ड एसेट्स 60 है उसके ऊपर एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर डेप्रिसिएशन कितना है 450। तो हम लोग ये 450 का ऑलरेडी मार्क किया हुआ है तो मैच कर गया था, तो कोई इशू नहीं है 450। तो सारा आइटम हो गया। एडजस्टमेंट लास्ट तो बोल ही रहा कि सन्ड्री क्रेडिटर्स एंड जो है वो purely purchase and sale goods के लिए है, ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में है, तो नंबर सेवन अपने कोई काम का नहीं है, बाकी सब हम लोग कंसिडर कर चुके हैं। तो अब आप आउटर कॉलम में एक एक को पहुंचाना शुरू करिए। तो आपका सबसे पहले आएगा ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़। तो चलिए ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में अपने आउटर कॉलम में पहुंचाते हैं two five five zero minus eight sixty और plus one forty, one eight three zero source है, one eight three zero source. Operating हो गया one eight three zero. Investing आएंगे, इन्वेस्टिंग को आउटर में पहुंचाना है, तो इन्वेस्टिंग में है माइनस फोर्टी, उसके बाद है प्लस टू हंड्रेड, फिर plus two hundred, minus three fifty, plus twenty, तो रिजल्टिंग फिगर है थर्टी पॉजिटिव। और कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ है, तो cash from financing activities outer column में ले जाते हैं। क्या है इसका, टू सेवेंटी माइनस है ये, two seventy is the minus, plus two fifty, plus two fifty, minus one eighty और माइनस ट्वेल्व हंड्रेड, तो इलेवन फिफ्टी आ रहा है नेगेटिव, इलेवन फिफ्टी नेगेटिव, ठीक है। तो आंसर इसका गिवन है, मैच कर सकते हैं थर्टी एंड इलेवन फिफ्टी, तो सारा मैच कर गया। आप इसमें टोटल कर दीजिए, इलेवन फिफ्टी नेगेटिव है, उसके साथ प्लस थर्टी और उसके साथ प्लस करेंगे वन एट थ्री ज़ीरो, टोटल हो गया सेवन हंड्रेड एंड टेन। क्या लिखेंगे, सेवन हंड्रेड एंड टेन। ये क्या हो गया, A plus B plus C, add करेंगे opening cash and cash equivalents, Opening cash and cash equivalents कितना होगा? क्वेश्चन में देखिए दिया हुआ है, बैलेंस शीट देखेंगे शुरू में तो आपको समझ में आ जाएगा। तो कैश इन हैंड यहाँ पे दिया हुआ कैश ऑन हैंड और marketable securities having one month maturity, तो opening cash and cash equivalents ये फिगर होगा 25 प्लस 135, 25 प्लस 135, 135 टोटल हो गया 160। तो 160 ऐड कर देंगे तो रिजल्टिंग फिगर हो गया 870। ये हो गया आपका closing cash and cash equivalents, ठीक है। ये भी आपका देख सकते हैं कि क्लोजिंग 870 यहाँ पर है, 200 प्लस 670 is equal to 870, तो 200 प्लस 670 870, तो ये भी मैच कर गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये भी अच्छा एक सम है। Cash Flow Statement आप देख ही रहे हैं, अपने लाइन से करते गए हैं। 27 हो गया। नेक्स्ट सम्स अपने 28 कर चुके हैं, 29 भी कर चुके हैं, 30 भी कर चुके हैं, एक और 30 है और एक 31 है, 32 कर चुके हैं, बस ख़त्म ही है और तो कुछ है नहीं। 33 आपको खुद ही करना है, मैं स्क्रीन पे लगा दे रहा हूँ, आप करें खुद से एक बार आपको आ रहा है। क्वेश्चन है, how will you disclose following items while preparing cash flow statement of Gagan Limited as per AS three for the year ended thirty first March X two, ठीक है ना। अब आपको एक एक आइटम दिया है, ये एग्जाम में यदि 4 मार्क्स के लिए आ जाए वैसा टाइप का सम है कि आपको बोल रहा है कि आप कैसे डिस्क्लोज करोगे Cash Flow Statement में, मतलब बताना है कि ऑपरेटिंग में जाएगा, फाइनेंसिंग में जाएगा, इन्वेस्टिंग में जाएगा और आ, कब कितना जाएगा, ये बात आपको बताना है, कितना जाएगा अमाउंट भी बताना है और एक्टिविटी भी बताना है। जैसे आपके लिए पहला बता दे रहा हूँ, 10% डिबेंचर्स इशूड है, तो बिगनिंग में आप देख सकते हैं 110 है, ठीक है, और थर्टी फर्स्ट मार्च एक्स टू को दिया हुआ है आपका 77,000। तो इसका मतलब है कि बिगनिंग में आपका 110, और लास्ट में 77 है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो डिवेंचर्स है वो रिडीम्ड हुआ, बिगिनिंग में 110 है, लास्ट में 77 है। डिफरेंस निकालो ना, 1,10,000 माइनस 77, डिफरेंस इज 33,000। तो 33,000 आपका कहाँ पर आ जाएगा, 33,000 आप दिखाओगे under the financing activities, outflow हो गया 33,000 का। तो इस तरीके से करना, आगे फटाफट से करिए, 2 मिनट का समय, 2 मिनट आपका हुआ। सो पहला नंबर तो हो गया, ये 10% डिबेंचर्स जो इश्यू हुआ है that will come where, that will come, ये रिडीम हुआ, sorry redeem, that will come where in the financing activities. Number 2 में बोल रहा है debentures were redeemed at 5% premium at the end of the year, मतलब रिडेम्पशन ईयर एंड में हुआ, ये बात बता रहा है। नंबर 1 एक इन्फॉर्मेशन है, ध्यान रखना, इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के काम आएगा डिबेंचर्स के ऊपर। और दूसरा, premium was charge to profit and loss account for the year, और इस, आ, जो प्रीमियम है वो पीएल में चार्ज हो गया। तो यदि हम लोग Cash Flow Statement extract बनाएँ क्वेश्चन नंबर 33 के लिए, क्वेश्चन नंबर 33 और Cash Flow Statement extract बोल देंगे क्योंकि ये पूरा नहीं है। Cash Flow Statement extract और फॉर्मेट बना लेंगे जिसके अंदर में पार्ट कर लोगे डिवाइड। पहला पार्ट जो है वो cash flow from operating activities हो जाएगा, cash flow from operating activities. दूसरा पार्ट हो जाएगा आपका cash flow from investing activities, और तीसरा पार्ट होगा आपका cash flow from financing activities, cash flow from financing activities. इसी में आएगा आपका रिडेम्पशन ऑफ क्या है, डिबेंचर्स। तो आप लिखेंगे redemption of debentures 33,000 आउटफ्लो। दूसरा है आपका debentures were redeemed at 5% premium, तो प्रीमियम जो देना है वो आपका प्रीमियम यहीं पर आएगा, premium on redemption of debentures, premium on redemption of debentures 33,000 का 5% कर लेते हैं अपने, that is equals to 1650। ये भी आउटफ्लो हुआ। एंड इसे अपने कहाँ चार्ज कर रखे हैं, तो बोलते हैं this, this has been charge to PL account. तो non cash non operating items अपने वहाँ पर एडजस्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो आपका होगा ना प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो कि नहीं निकालना है, और इसके साथ में आपका premium on redemption, on redemption add back होगा 1650। ये अमाउंट ढूंढना नहीं है आपको क्योंकि आप एक्सट्रैक्ट बना रहे हो। पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये बता रहा है कि जो रिडेम्पशन हुआ that was done at the year end, तो इसका मतलब है 1,10,000 के ऊपर डिबेंचर इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा। तो 1,10,000 के ऊपर 10% के रेट से 11,000 डिबेंचर इंटरेस्ट हो गया। ये डिबेंचर इंटरेस्ट ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में पीएल में दिखा दिया होगा, बट जबकि ये नॉन ऑपरेटिंग है, तो आपको यहाँ पे डिबेंचर इंटरेस्ट एड बैक करना पड़ेगा 11,000, और डिबेंचर इंटरेस्ट आपका फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आउटफ्लो हो जाएगा 11,000 यहाँ पर आपका आउटफ्लो होगा। तो point number 1 done, point number 2 done, point number 3 पर आएंगे। लिखा हुआ अनपेड इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स। अच्छा, अभी 11,000 कर नहीं सकते, पीएल में 11,000 का सही है, बट 275 शुरू में था और 1175 लास्ट में बाकी है, तो ये होगा 11,000 प्लस 275 माइनस 1175। देखो 11,000 खर्चा, 275 पहले से बाकी था वो भी देना है आपको, और माइनस करना है आपको 1175। तो आप देख लो यहाँ पर कितना आ गया, तो कितना आ गया वो देख लेते हैं अपने। तो क्या करना है आपको यहाँ पर 11,000, उसमें आपको 275 ऐड करना है, माइनस करना है 1175, रिजल्टिंग फिगर हो गया 10,100। तो ये होगा आपका 10,100 आउटफ्लो।
एक ही साथ देना चाहिए, अब ये अलग अलग करके दे रहे हैं, पता नहीं इनको मज़ा आ रहा है। नंबर थ्री डन। लिखा हुआ है rupees thirty six thousand were debtors written off against the provision for doubtful debts account during the year. याद करो मैंने एक सम कराया था जहां पर डेटर्स को राइट ऑफ किया गया था और उसे प्रोविजन के अगेंस्ट में राइट ऑफ कर दिए थे, तो मैंने आपको बताया था कि इसका कोई भी इफेक्ट नहीं डाले तो भी आंसर क्या होगा, that will remain same. आपको नोट लिखना है, तो नंबर फोर के लिए कोई एडजस्टमेंट नहीं डालेंगे। ये आपका क्या होगा, for debtors written off against provision for doubtful debts, for debtors written off against provision for doubtful debts, no adjustment required as cash fund not involved. Alternatively भी कर दें, मतलब कि अपने डेटर्स को बढ़ा दें और प्रोविजन को बढ़ा दें, तो overall effect will remain same, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो नंबर फोर का केवल नोट्स जाएगा। नंबर फाइव है टेन परसेंट बॉन्ड्स, ठीक है, इन्वेस्टमेंट है और शुरू में इतना है, लास्ट में इतना है, इसका मतलब there were there were no change, आप बॉन्ड्स के अंदर में कोई भी चेंजेस नहीं देख रहे हैं, तो नंबर फाइव में कोई इफेक्ट है ही नहीं। आगे बोल रहा है accrued interest on investment as on दस हज़ार पाँच सौ एक्रूड है, इसका मतलब है कि आपको इस बॉन्ड्स के ऊपर इनकम कैलकुलेट करने के लिए दिया, तो आप यदि थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड पे टेन परसेंट कैलकुलेट करते हो तो रिजल्ट आता है thirty five thousand, and thirty five thousand में आपका टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिला ही नहीं, तो यदि टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड नहीं मिला तो आपको माइनस कर देना पड़ेगा एक्रूड इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ये इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट आया होगा, इंटरेस्ट ऑन बॉन्ड्स इन्वेस्टमेंट, यहाँ पर एक्रूअल बेसिस में ये प्रॉफिट में इंक्लूड हो गया होगा, इसलिए इसे माइनस करेंगे। और साथ ही साथ अब अपने कैश बेसिस में अपने ये, आ, रिसीव किए हैं वो दिखाएंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में। तो interest on interest received on bonds investment तो interest received on bonds investment कितना, तो अपने क्या करेंगे, जितना हमारा इनकम हुआ thirty five thousand out of which अपने टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रिसीव नहीं किए हैं वो माइनस कर देंगे। ये जो पार्ट है बोला हुआ है वो भी केवल ईयर एंड में है, शुरू में कोई अक्रूड नहीं था, तो टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपको माइनस करना पड़ेगा। तो thirty five thousand minus ten thousand five hundred, तो आपने आ, कितना रिसीव किया, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अमाउंट आपने रिसीव कर लिया, तो आपका ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड आपका आ जाएगा interest on investment on bonds investment, ये आप शो करोगे। और तो कुछ है नहीं, बस that's it, इतना ही दिखाना था इसमें, ये आपका और कुछ करना नहीं है। एक्सट्रैक्ट का मतलब यही होता है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। इस तरह का छोटा छोटा सम्स भी पूछ सकता है। जनरली चैप्टर इंपॉर्टेंट है तो ज़्यादा ही पूछेगा। थर्टी टू हम लोग ऑलरेडी किए थे और अभी करेंगे हम लोग thirty one. Prepare cash flow for Gamma limited. आपको गामा लिमिटेड के लिए कैश फ्लो बनाना है for the year ended thirty first March X one from the following information. यहाँ पे जो दिया हुआ है आप देख सकते हैं, sales for the year amounted rupees one thirty five crores, out of which sixty percent was cash sales. तो ये आप समझ लो कि इसमें credit sales and cash sales है। तो इसके अंदर में अपने आ, ये स्पेस सारा ये क्या हो गया है कि बेसिकली इसके अंदर में सारा चीज़ स्क्वीज हो गया है, स्पेस गायब हो गया बीच का, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। सर्च कर लेते हैं कि क्या हम लोग इस तरह का सम्स किए थे पहले। नहीं, गामा लिमिटेड तो एक ही है, तो इसका मतलब है कि अपने आ, ये सम्स नहीं किए हैं, बट ऐसा सम्स किए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रॉम here breakup निकल आएगा कि आपका कैश सेल्स कितना है एंड क्रेडिट सेल्स कितना है। वन थर्टी फाइव करोड़ का सेल्स है टोटल सेल्स, और उसमें से सिक्सटी परसेंट आपका कैश है, तो वन थर्टी फाइव का फोर्टी परसेंट तो क्रेडिट हो गया ना, तो फिफ्टी फोर करोड़ का आपका क्रेडिट सेल्स है और कैश सेल्स आप निकाल सकते हैं वन थर्टी फाइव एटी वन करोड़। तो इसका मतलब है आपका कैश सेल्स निकल आया, ये आपका क्रेडिट सेल्स है और ये आपका कैश सेल्स है। बस पहला नंबर में ये हो गया। इंफॉर्मेशन से लग रहा है कि अपने को कौन सा मेथड फॉलो करना है, तो डायरेक्ट मेथड फॉलो करना है ऐसा लग रहा है। Purchase for the year amounted to fifty five crore, out of which पचपन करोड़ का अपना परचेजेज है, एंड उसमें बोल रहा है कि out of which credit purchases was eighty percent. तो आप यहाँ पे भी ब्रेकअप कर सकते हैं कि आखिरकार इसके अंदर में कैश कितना है और क्रेडिट कितना है। Credit purchases was eighty percent, so पचपन करोड़ का एटी परसेंट यदि करते हैं तो फोर्टी फोर करोड़ क्रेडिट है और 11 करोड़ कैश है। परचेजेस का भी हो गया कहानी। Number three, administrative and selling expenses amounted rupees 18 crore and salary paid amounted rupees 22 crore. तो ये अब देखना पड़ेगा कि इसे आउटस्टैंडिंग है या नहीं है, लेकिन ये बता रहा है कि 18 करोड़ एडमिनिस्ट्रेटिव है और सेलिंग 22 करोड़ है। ये खर्चा बताया, ये नहीं बोला कि पेमेंट हुआ कि नहीं हुआ। तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन में यदि कोई भी आ, इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन नहीं रहेगा तो will make the assumption कि इतना हमारा कैश पेमेंट ही हुआ है। The company redeem debentures of 20 crore at a premium of 10%। यदि कंपनी रिडीम करती है 20 करोड़ और प्रीमियम 10% देती है तो यानी 20 करोड़ के बदले में कंपनी 22 करोड़ देगी। Debenture holders were issued equity shares of debenture holders were issued equity shares of rupees 15 crore towards redemption. तो डिबेंचर होल्डर्स को बेसिकली क्या किया गया, 15 करोड़ का इक्विटी दे दिया गया and balance was paid in cash. तो 22 करोड़ कैश में नहीं दिया, बोला 15 करोड़ का शेयर्स ले लो एंड बाकी के लिए आप कैश ले लो। तो 22 करोड़ में 15 करोड़ का शेयर्स दे दिए तो बैलेंस कितना बचा, तो बोलते हैं बैलेंस हमारा इसके अंदर में 7 करोड़ बच गया, जो 7 करोड़ अपने कैश दे रहे। लिखा हुआ debentures interest paid during the year as 1.5 crore और डिबेंचर इंटरेस्ट अपने 1.5 करोड़ का दिए हैं ड्यूरिंग द ईयर. ठीक है भाई, डिबेंचर इंटरेस्ट हमारा है फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में 1.5 करोड़ आ जाएगा। नंबर 4 भी हो गया। Number 5, dividend paid during the year amounted rupees 11.7 crore. ठीक है, dividend paid during the year amounted rupees 11.7 crore. तो ये आपका कहाँ पे आ जाएगा, डिविडेंड पेड आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि कहाँ पे दिखाया जाता है, तो डिविडेंड पेड आ जाएगा आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में, सॉरी फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में 11.7 crore. Investment costing 12 crore were sold at a profit of 2.4 crore. तो इन्वेस्टमेंट का 12 करोड़ का उसका कॉस्ट है, बट आपने बेचा है 2.4 करोड़ प्रॉफिट लेकर, तो आपने इसे बेच दिया है 12 प्लस 2.4 is equal to 14.4 crore में आपने बेचा है और इन्वेस्टमेंट बेचा है, तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में आ जाएगा। नेक्स्ट है number 7, 8 crore was paid towards income tax during the year. तो ये सारा इन्फॉर्मेशन सजा के दिया हुआ है, आपको खाली पुट करना है, ये बहुत ईजी सम है। तो 8 करोड़ रुपए आपने पेमेंट किया है टैक्स ड्यूरिंग द ईयर, तो आप इनकम टैक्स पेड 8 करोड़ दिखा देंगे। A new, uh, a new plant costing, space सब गायब है, a new plant costing 21 crore, समझ रहे हो ना, was purchased in part exchange of an old plant. एक नया प्लांट हमने 21 करोड़ का खरीदा, बदले में हमने पुराना प्लांट दिया। भाई पुराना दे के नया ले आए तो that means कि वहां पे तो कोई कैश इन्वॉल्व नहीं है, आपने एसेट्स के बदले में एसेट्स लिया तो वहां कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बोल रहे हैं the book value of the old plant was 12 crore और पुराने प्लांट का <clears throat> कीमत जो है वो 12 करोड़ है।
ठीक है, बुक वैल्यू तो 12 करोड़, तो हम पुराना प्लांट का वैल्यू हुआ तो 21 करोड़ का हमने नया लिया, तो बाकी तो डिफरेंस हमें देना पड़ेगा। But the vendors took over the old plant at a value of 10 crore, okay, तो पुराने प्लांट पे 2 करोड़ का लॉस हो गया, ठीक है, पुराने प्लांट पे 2 करोड़ का लॉस हो गया क्योंकि 12 करोड़ बुक वैल्यू है बट एक्सचेंज वैल्यू वो 10 करोड़ ही दे रहा है। तो इसका मतलब है कि ये 21 करोड़ जो आपका यहाँ दिखाई दे रहा है, ये 21 करोड़ जो दिखाई दे रहा है उसमें से पुराना के बदले में 10 करोड़ ही एडजस्टमेंट होगा, तो 21 माइनस 10, 11 करोड़ तो मुझे देने पड़ेंगे। लिखा हुआ the balance was paid in cash to the vendor, तो कितना दिया है समझ में आई गया, 21 करोड़ माइनस 10 करोड़ इज इक्वल टू अपने 11 करोड़ कैश में दिए, पुराना वाला अपने एक्सचेंज कर लिए उसके लिए। अब जनरल करेंगे तो बहुत आसान है, बैंक अकाउंट आपने क्या कर रहे हैं, न्यू प्लांट डेबिटेड 21 करोड़ और to old plant 12 crore, loss on old plant debit 2 crore और आपका टू बैंक 11 करोड़। देखो इक्वेशन बराबर हो गया, तो आपका ये हो गया balance was paid in cash to the vendor, तो 8 नंबर एडजस्टमेंट भी done. 9 number the following balances are also provided, debtors शुरू में इतना है लास्ट में इतना है, तो डेटर्स का बैलेंस हमें इनडायरेक्ट मेथड हम करते तो वहाँ पे काम आता, लेकिन यहाँ पे भी काम आएगा क्योंकि ओपनिंग, अ, जो क्रेडिट सेल्स है वो इसके साथ मैं ऐड करूँगा और ये वाला फिगर लेस करूँगा so that I can get what collection from debtors. वैसे ही आपका जो क्रेडिट परचेज है उसके साथ ये ऐड होगा, ये लेस होगा in order to get what payment to creditors, और ये आपका बीच का डिफरेंस है, यही आंसर होना चाहिए 18.2 माइनस 6, यानी कि ये आपका आंसर होगा। समझ गए? तो, अ, 12.2 will be the answer. तो इजी सा सम से करते हैं फटाफट से, कुछ भी है नहीं इसमें 31 के अंदर में। तो 31, 31 फॉर्मेट बना लीजिए, एक पेज का ही फॉर्मेट होगा काफ़ी इसके लिए। तो क्वेश्चन नंबर 31 और ये हो गया आपका फॉर्मेट, छोटा सा नहीं है, एक पेज है पूरा पूरी, पूरा वन पेज। ये हो गया आपका अमाउंट फाइनल, ये हो गया आपका डिटेल्स कॉलम, और आप यहाँ पे हेडिंग डाल देंगे cash flow statement, cash flow statement for the year ended 31st March X1।
ठीक है, अभी अपने एक एक करके सलटाते हुए ही करेंगे अब, लेकिन इसमें हेडिंग बाइफर्केट करना पड़ेगा। आप सबसे पहले यहाँ पे लिख दीजिए कि पहला है आपका कैश फ्लो, वो पूरा लिखते हैं, शॉर्टकट नहीं, कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। उसके बाद आपका होगा कैश फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग और फिर होगा आपका cash flow from financing, cash flow from investing activities and C number cash flow from financing activities. इतना इजी सम्स एग्जाम में आने का प्रोबेबिलिटी हाई रहता है, ध्यान रखिएगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट करके मार्क कर लीजिए, मतलब एक एग्जाम ओरिएंटेड इंपॉर्टेंट बोल रहे हैं, प्रैक्टिस ओरिएंटेड एक इंपॉर्टेंट बोलता हूँ, एक एग्जाम ओरिएंटेड, ओरिएंटेड इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ, तो ये एग्जाम ओरिएंटेड इंपॉर्टेंट है। तो ये आप इतना मान के चलिए कि बहुत आपके लिए, आ, इम्पॉर्टेंट समय है। चलिए पहला नंबर है तो आपका कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स चाहिए, इसी से अपने निकालेंगे। कैश सेल्स आपको पता है, तो आप सबसे पहले कैश सेल्स यहाँ पर लिख दीजिए, कैश सेल्स। कैश सेल्स का फिगर है 81 करोड़, यहाँ पे रुपीज इन करोड़ लिख दीजिए, इन करोड़, इन करोड़। और कैश सेल्स अपने 81 है, 81 लिख दीजिए, 81। कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स चाहिए, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स अपने को पता है कि शुरू में डेटर्स क्या है वो दिया हुआ है, वो देख लीजिए। 45 ओपनिंग में है, लास्ट में 50 है, तो 45 फिफ्टी, और जो क्रेडिट सेल्स है वो ऐड हो जाएगा, तो क्रेडिट सेल्स है कितना, तो क्रेडिट सेल्स है एट्टी, फिफ्टी फोर, तो फिफ्टी फोर, तो fifty four forty five plus fifty four minus fifty is equal to कितना, फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन कलेक्शन हो गया। अब इसके नीचे लिखेंगे कैश परचेजेस। कैश परचेजेस कितना है वो देख लीजिए, गिवन है क्वेश्चन में। तो कैश परचेजेस, आ, आपका कैश परचेजेस इलेवन है, तो आप लिखेंगे इलेवन और फिर लिखेंगे पेमेंट टू क्रेडिटर्स। आपको पता ही है कि आपने क्रेडिट में परचेज किया हुआ है फोर्टी फोर, तो you will write here forty four, और आपको ओपनिंग बैलेंस चाहिए होगा क्रेडिटर्स का, सप्लायर का ट्वेंटी वन है और ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी वन है और ट्वेंटी थ्री है, तो सीधा है twenty one plus forty four minus twenty three is equal to कितना, फोर्टी टू। तो आप फोर्टी टू यहाँ से क्या करेंगे, माइनस करेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, पॉइंट वाइज चल रहे हैं अभी। अभी हमारा अब फर्स्ट पॉइंट हो गया, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट डन। उसके बाद सेकंड पॉइंट भी हमारा हो चुका है परचेज वाला। एडमिनिस्ट्रेटिव के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो अपने यही मानेंगे कि अठारह हमने एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस दिया और बाईस हमारा सेलिंग एक्सपेंसेस है। तो अठारह और बाईस लिख दीजिए, अठारह और बाईस आपको लिखना पड़ेगा, ये आउटफ्लो है तो आप लिखेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस, फिर लिखेंगे selling expenses. Next point number two भी हो गया, तो पॉइंट नंबर सॉरी थ्री भी हो गया। अभी नंबर फोर पर आएंगे। फोर में क्या है देखते हैं। The company redeem debentures of twenty two crore at a premium of ten percent, ten percent, so बाईस करोड़ का डिवेंचर्स रिडीम किया है एंड उसे इक्विटी शेयर्स से पंद्रह करोड़ दे दिए and, uh, the balance were paid in cash. तो बाईस करोड़ में पंद्रह करोड़ इक्विटी दे दिए, तो आखिर आपने दिया कितना भाई कैश, तो आपने सात करोड़ डिवेंचर्स के लिए कैश दिया। तो आप लिखेंगे यहाँ पर रिडेम्पशन, आप यहाँ पे लिखेंगे redemption of debentures at premium, amount लिख दीजिए 20, premium 2 minus equity share जो इशू करके कवर हो गया, तो आपने 7 करोड़ रुपए का पेमेंट किया, आउटफ्लो। इसके बाद क्या है वो देख लेते हैं। आफ्टर दिस तो आपने डिविडेंड पेड किया है और डिविडेंड ड्यूरिंग द ईयर आपने पे किया है कितना वो देख लीजिए। सॉरी, डिबेंचर इंटरेस्ट पे किया है कितना पे किया है ड्यूरिंग द ईयर 1.5 करोड़। तो 1.5 करोड़ आप लिखेंगे पेमेंट ऑफ डिबेंचर इंटरेस्ट, चाहे लिख दीजिए डिबेंचर इंटरेस्ट पेड। और ड्यूरिंग द ईयर आपने पेमेंट कितना किया है तो 1.5 करोड़ का, 1.5 करोड़ का। तो पॉइंट नंबर 4 भी हो गया। चलिए पॉइंट नंबर 4 का कहानी ओवर। पॉइंट नंबर 5 पर आएंगे। Dividend paid during the year amounted rupees 11.7 crore. तो डिविडेंड आपने 11.7 करोड़ का दिया है, लिख दीजिए dividend paid 11.7 crore. Next point number 5 होने के बाद नेक्स्ट मूव करेंगे 6 के तरफ। Investment costing 12 crore were sold at a profit of 2.4 crore. तो इन्वेस्टमेंट बेच के कितना आया, चौदह, 14.4 करोड़ आया। तो सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट दिखाएंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में, सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट 14.4 करोड़, 14.4 करोड़। तो investment costing 12 crore were sold at a profit of 2.4 crore. तो अपने प्रॉफिट लेके बेचे हैं, कॉस्ट 12 है तो चौदह, 14.4 करोड़ में बेचे, ठीक है। और यहाँ पे डायरेक्ट मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड है नहीं कि अपने जाके पीएल में भी इफेक्ट डालें। इनडायरेक्ट मेथड में इसका पीएनएल में भी इफेक्ट गिरता है, तो ये इनडायरेक्ट मेथड है नहीं, डायरेक्ट मेथड चल रहा है। तो पॉइंट नंबर 6 भी अपना हो गया, पॉइंट नंबर 6 भी अपना हो गया। अभी 7 पे मूव करेंगे। 8 crore were paid towards income tax during the year, तो 8 करोड़ का इनकम टैक्स पेमेंट आ गया, तो ये आप लिखेंगे इनकम टैक्स पेड।
आठ करोड़ का पेमेंट कर दीजिए। हो गया पॉइंट नंबर सेवन भी। पॉइंट नंबर एट में आइए। New plant costing twenty one crore was was purchased in part exchange of old plant. The book value of the old plant was 12 crore, but the vendor took over the old plant at a value of 10 crore only. तो इसका मतलब है कि मेरा पुराना प्लांट के बदले में 10 करोड़ मिला और इक्कीस करोड़ का नया प्लांट हमने लिया है, तो नेट नेट बीच का डिफरेंस हुआ ग्यारह करोड़, जिसे अपने क्या करेंगे ग्यारह करोड़ कैश फ्लो हमारा ग्यारह करोड़ है, कैश आउटफ्लो। तो पेमेंट टू वेंडर लिखेंगे, payment to vendor for purchase of new plant in exchange of old plant. ग्यारह करोड़ का आउटफ्लो, ठीक है। इक्कीस करोड़ हमने नया प्लांट का वैल्यू हमारा है, मेरे पुराने प्लांट का कीमत उसने लगाया दस करोड़, और इसे प्रॉफिट लॉस पीएनएल में नहीं जाएगा क्योंकि डायरेक्ट मेथड कर रहे हैं, इसलिए पीएनएल में इसका प्रॉफिट लॉस नहीं जा रहा। The balance was paid in cash to the vendor, तो हो गया। तो फाइनली सारा चीज़ हम लोग कर चुके हैं, कुछ बचा नहीं। तो अल्टीमेटली अब अपने क्या करेंगे, आउटफ्लो आ, मतलब अल्टीमेटली निकाल देते हैं क्या है। तो पहला है 81 प्लस 49 माइनस 11 माइनस 42 माइनस 18 और minus 22 is equal to 37। 37 लिखेंगे और इस 37 से 8 माइनस होगा 29। इन्वेस्टिंग को आउटर में डालिए, तो इन्वेस्टिंग को आउटर में डालेंगे तो नेगेटिव 25.4, 25.4 आउटफ्लो, और फाइनेंसिंग को आउटर में डालेंगे तो seven, eight point five, eight point five plus eleven point seven, twenty point two negative, और टोटल करेंगे A plus B plus C, तो नेगेटिव है दो, पॉजिटिव है एक, नेगेटिव है ज़्यादा बड़ा, तो 16.6, 16.6, A plus B plus C ये नेगेटिव आया, 16.6 is negative, this is A plus B plus C. और अब अपने opening cash and cash equivalent इसमें जोड़ दे 6, तो आएगा नहीं, कुछ छोटा है, क्रॉस चेक करते हैं क्या छोटा, हम्म कुछ छोटा तो है, क्या छोटा है देख लेते हैं एक बार। सो, क्या छोटा है देख लेते हैं। सेल ऑफ, आ, ये सारा आपने लिए ही है, सेल्स वाला पार्ट, इसमें हमको नहीं कोई गलती लग रहा। परचेज एक बार चेक करने से पहले एक बार कैलकुलेशन चेक कर लेते हैं कि कहीं कैलकुलेशन एरर तो नहीं रहा। इधर में कैश सेल्स 81 प्लस 49, 81 प्लस 49 माइनस 11 माइनस 42 माइनस 18 माइनस 22, 37 करेक्ट है और माइनस 8 भी करेक्ट है। तो टोटल हो गया आपका, टोटल हो गया आपका इसमें, आ, 29, ये करेक्ट है। कैश फ्लो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में टोटल सही है, लेकिन सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट देखना हमने ब्रैकेट में डाल दिया, ये ब्रैकेट में नहीं होगा, ये तो सोर्स है ना, बेच के तो रुपया आया ना, इन्वेस्टमेंट बेचे तो we had received the cash, तो 14.4 इज अ सोर्स, तो 14.4 ये गलत हो गया था, 14.4 पॉजिटिव है और 11 नेगेटिव है, तो डिफरेंस जो है ना वो 3.4 पॉजिटिव होगा। अब करते हैं 29, 29 प्लस 3.4 टोटल हो गया 32.4 और माइनस 20.6, सॉरी 2, तो रिजल्ट है 12.2 पॉजिटिव और 12.2 पॉजिटिव, और यदि उसके साथ में ऐड करेंगे अपने 6 तो 18.2 आ जाएगा। तो ऐड करेंगे ओपनिंग कैश and cash equivalents. कुछ भी नहीं था, बेसिक सा एक चीज यदि इधर उधर हो जाता है तो प्रॉब्लम हो जाएगी। 18.2 तो फोकस जहाँ बोलते हैं ना, नज़र हटी दुर्घटना घटी जैसा बोलते हैं, वही चीज़ हो गया यहाँ पर अल्टीमेटली। तो 18.2 cash flow from financing activities निकल आया। तो हो गया ये सम्स नंबर 31 भी, और अपने इसके पहले कर चुके हैं 31 के पहले एक उसी तरह का सम है, क्वेश्चन नंबर 30 MNT limited. देख लीजिए सेम सम्स है, मतलब फिगर चेंज है, थोड़ा सा स्टाइल चेंज है, बट स्टोरी वही है कि आपको पुट करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर 30 एक बचा और इसके पहले हम लोग सब कर चुके हैं, तो क्वेश्चन नंबर 30 करना है, लास्ट सम है, कर लेते हैं, ये भी ख़त्म करते हैं भाई 30 नंबर भी। सो क्वेश्चन नंबर 30 भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपका क्या है, prepare cash flow statement of Messrs MNT Limited for the year ended 31st March X1 with the help of following information. इस तरह का सम ज़्यादा आता है। इसमें क्या होगा, अननेसेसरी इंफॉर्मेशन भी होगा, तो आपको अननेसेसरी इंफॉर्मेशन छोड़ना आना चाहिए। तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि इसमें ऐसा नहीं है कि सारा इंफॉर्मेशन को ज़बरदस्ती यूज़ करना है। Company sold goods for cash only, साफ साफ बोल दिया कि सारा का सारा कैश सेल्स होता है, आपको टेंशन नहीं लेना है, मतलब all the sales were made on cash, तो टेंशन नहीं है, आप सीधा कैश में ही बेचते हो। तो किसी तरीके से आपको क्या मिल जाए, तो बोल रहे हैं किसी तरीके से आपको आ, सेल्स मिल जाए तो आपका कैश कलेक्शन जो है वो मालूम चल जाएगा डायरेक्ट वाला अप्रोच से। ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो यहाँ पे साफ साफ बोल रहा है the gross profit ratio was 30% for the year, gross profit amounts to 3,82,500। ये लोग बहुत आसानी से यदि 30% के बराबर 3,82,500 है तो अपने कैश सेल्स निकाल पाएंगे। सेल्स कितना होगा वो निकल गया 382500 डिवाइडेड बाई 30%, तो 3,82,500 डिवाइडेड बाई 30% कर दो तो 12,75,000 हुआ, 12,75,000 हो गया ये। तो 382,500 डिवाइडेड बाई 30% कर दीजिए तो 12,75,000 आ गया। Opening inventory was lesser than closing inventory, यानी कि यहाँ पर चेंजेस इन इन्वेंट्री तब आता है जब इनडायरेक्ट मेथड करते, तो यहाँ तो अपने इनडायरेक्ट मेथड कर नहीं रहे, डायरेक्ट मेथड से सॉल्व करेंगे तो ये हमारे लिए काम का नहीं है। हाँ, ये काम आ सकता है यदि परचेजेस मिसिंग हो या पेमेंट टू क्रेडिटर्स मिसिंग हो तो वहाँ पे ये काम आएगा। तो अभी इसको होल्ड में डालते हैं कि ये अभी हमारे कोई काम का इन्फॉर्मेशन है कि नहीं है, that will be decided later on.
Wages paid during the year four ninety two five hundred, ये हमारा ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में फोर नाइन्टी टू फाइव हंड्रेड आ जाएगा। Office and selling expenses paid during the year seventy five thousand, ये भी ऑपरेटिंग में आ जाएगा। Dividend paid during the year thirty five thousand, ये इन्वेस्टिंग में आ जाएगा। Bank loan repaid during the year दो लाख पंद्रह हज़ार इंक्लूडिंग इंटरेस्ट पंद्रह हज़ार, तो ये बैंक लोन जो है हमने दिया है इंक्लूडिंग इंटरेस्ट दिया है, तो ये मेरा फाइनेंसिंग में आ जाएगा। Trade payables on thirty first March X zero exceed the balance on thirty first March X one by rupees twenty five thousand, तो ये बता रहा है कि मेरा ट्रेड पेबल्स में डिफरेंसेस क्या है, ये मेरे काम का, इसको होल्ड में डालो, ये इन्फॉर्मेशन मेरे काम का कब होगा, जब हमें डायरेक्ट पेमेंट टू क्रेडिटर्स नहीं मालूम हो तो आगे चेक करेंगे क्या है। Amount paid to trade payables during the year four lakh sixty thousand, अब हमारे लिए ये कोई काम का इन्फॉर्मेशन नहीं रहा तो इसे क्रॉस कर दिए, three number and eight number अब no longer is required because इसका कोई काम नहीं है अब। नेक्स्ट है number ten, tax paid during the year amounts to rupees sixty five thousand, provision for taxation as on thirty first March X one is forty five thousand. तो tax paid during the year अपने कर रहे हैं, सिक्सटी फाइव थाउजेंड का टैक्स पेमेंट है एंड पेड हमें दे ही दिया है तो सीधा सिक्सटी फाइव से मतलब है। Provision for taxation as on this, तो प्रोविजन से क्या लेना देना है, हमें तो टैक्स पेड का फिगर चाहिए था sixty five. Investment of rupees seven lakh sold during the year at a profit of twenty thousand, यानी सात लाख बीस हजार रुपए का आपने इन्वेस्टमेंट बेचा, तो ये आपका सोर्स हो जाएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में। फिर दिया हुआ डेप्रिसिएशन ऑन फिक्स एसेट्स अपने कोई काम का नहीं है अभी, इसको होल्ड में डालेंगे। Plant and machinery purchase on fifteen November twenty ten for rupees two lakh fifty thousand, तो अपने ये परचेज किए हैं तो ये हमारा इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में आउटफ्लो हो गया। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट शुरू में बता दिया दो लाख, लास्ट में बता दिया six lakh seven thousand five hundred, यानी बीच का difference A plus B plus C is equals to four lakh seven thousand five hundred. तो इसका मतलब है कि जब हमें परचेजेज मालूम है, opening balance of plant and machinery, closing balance नहीं पता है, तो अपने को जो चाहिए था परचेज का फिगर वो मालूम है, तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा अब आप बनाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे जा रहे हैं अपने, एक ही पेज में हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी चैप्टर का लास्ट सम्स करने जा रहे हैं अपने। और क्वेश्चन नंबर थर्टी में सबसे पहले आप फॉर्मेट ड्रॉ कर लेंगे। ओके, सो फॉर्मेट में आपका एक ही पेज में हो जाएगा ये वाला, क्योंकि इसके अंदर डायरेक्ट मेथड कर रहे हैं अपने। डायरेक्ट मेथड होते एक सिंगल पेज में कवर्ड हो जाता है, लेकिन इनडायरेक्ट मेथड तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि उसमें स्पेस ज़्यादा लगता है, आपको रिवर्स करना पड़ता है बहुत सारे आइटम को। तो हेडिंग डाल दिए आपका Cash Flow Statement, क्या लिखेंगे, Cash Flow Statement.
Cash Flow Statement. पहला पार्ट हो जाएगा आपका cash flow from operating activities. Period लिख देना कि कब के लिए बना रहे हो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज। तो अपने बना रहे हैं for the year ended thirty first March X one, okay. और इसी के नीचे स्पेस रखो और बी नंबर बनाओ cash flow from investing activities, और सी नंबर होगा आपका cash flow from financing activities, cash flow from financing activities. चलिए अब फटाफट से जो अपने को पता है वो अपने यहाँ पर दिखाएँगे। तो पहला है आपका कैश सेल्स मालूम चल गया है तो आप लिख देंगे कैश सेल्स 12,75,000 कैसे आया वो भी वहीं दिखा दो। तो आप यहाँ पे लिखेंगे cash sales, you will write here cash sales जो दिया हुआ है 3,85,000 है क्या, 3,82,500, 3,82,500 divided by 30%, 12,75,000। Next है आपका ये आ गया opening inventory was lesser than closing inventory, मतलब नहीं है। Wages pay during the year 492,500, तो वेज पेमेंट लिख दीजिए, वेज पेमेंट 492,500। वेज पेमेंट के बाद है आपका office and selling expenses paid during the year 75,000 है ऑफिस एंड सेलिंग एक्सपेंसेस। नेक्स्ट है आपका dividend paid during the year, तो ये डिविडेंड आपका आ जाएगा फाइनेंसिंग में डिविडेंड पेड।
Dividend paid thirty thousand outflow. Dividend paid के बाद है बैंक लोन। नेक्स्ट पॉइंट है number seven, bank loan repaid during the year दो लाख पंद्रह हज़ार इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। तो लिखेंगे फाइनेंसिंग में बैंक लोन दो लाख और लिखेंगे interest on bank loan paid. एक लाइन में भी लिख सकते थे interest on bank loan paid, दोनों मर्ज करके जैसे दिया हुआ था वैसे भी लिख सकते थे, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डिटेल्स बस जाना चाहिए। तो यहाँ पर आपका bank loan repay during the year दो लाख पंद्रह हज़ार इंक्लूडिंग इंटरेस्ट पंद्रह हज़ार हो गया। Trade payables on thirty first March two thousand ten exceeded the balance on this, कोई काम का नहीं है। Number nine, amount paid to trade payables during the year four lakh sixty thousand. तो आप लिखेंगे ऑपरेटिंग में फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का पेमेंट किया आपने, payment to trade payables, payment to trade payables four lakh sixty thousand. उसके बाद है आपका tax paid during the year amount to rupees sixty five thousand. तो आप लिखेंगे tax payment sixty five thousand, income tax paid sixty five thousand. Eleven है investment of seven lakh sold during the year at a profit of twenty thousand. So सात लाख बीस हज़ार में इन्वेस्टमेंट बेच दिए, तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में लिखेंगे sale of investment, sale of investment seven two zero and triple zero, और ये सोर्स होगा क्योंकि बेचे हैं तो इसके बदले में आपको कैश मिला होगा सेवन ट्वेंटी। उसके बाद नेक्स्ट है depreciation on fixed assets amount rupees eighty five thousand, मेरे काम का नहीं है। Plant and machinery purchase on fifteen November, तो कितने का खरीदे, प्लांट एंड मशीनरी दे ही दिया, ढाई लाख का खरीदे, तो purchase of plant and machinery two lakh fifty thousand, two lakh fifty thousand का हमने प्लांट एंड मशीनरी खरीदा।
So purchase of plant and machinery two lakh fifty thousand दिया हुआ ही है, आउटफ्लो हो गया। एनीथिंग एल्स? सो नहीं, सारा चीज़ हो चुका है, बस अब अपने पुट करेंगे। तो इतना सिंपल सम्स था। और इस तरह का सम्स में एक खास बात यह है कि देखो, यदि सम्स का फ्रेमिंग गलत हुआ, फ्रेमिंग गलत होने का मतलब इंफॉर्मेशन में कोई टाइपो एरर या कुछ हो गया तो उसको ढूंढा नहीं जा सकता, अपने उस गलती को नहीं ढूंढ पाएंगे, क्योंकि हम लोग कोई कंपेयर एनालिसिस हम लोग नहीं कर रहे हैं, उन्होंने एनालिसिस करके इंफॉर्मेशन हमें दिया है, तो हम लोग तो कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। एनीवे अभी ये सम्स करें, twelve lakh seventy five thousand minus four ninety two five hundred और minus seventy five thousand and minus four lakh sixty thousand, the difference is nine lakhs. Negative कैसे हो गया? नहीं, twelve lakh seventy five thousand minus four ninety two five hundred और माइनस करेंगे सेवेंटी फाइव थाउजेंड और माइनस करेंगे four lakh sixty thousand, the difference is two forty seven five hundred positive and with that sixty five thousand minus करेंगे तो one eighty two five hundred positive, one eighty two five hundred positive. Investing activity से निकाल लो, सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट है ये तो पॉजिटिव है, purchase of plant and machinery negative है, तो इन्वेस्टमेंट बेचे कितने का, सात लाख बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट बेचे हैं, तो seven lakh twenty thousand minus two lakh fifty thousand, the difference is four lakh seventy thousand negative, sorry positive, four lakh seventy thousand positive. और फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ का भी निकाल लेंगे तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ का आपका क्या आ रहा है, तो ये है thirty thousand negative, two lakh negative and fifteen thousand negative, so two lakh forty five thousand negative, two lakh forty five thousand negative मतलब आउटफ्लो। अभी सबको कर लेते हैं, one eighty two five hundred plus four lakh seventy thousand minus two lakh forty five thousand, difference है four zero seven, four zero seven five double zero. इसके साथ अपने क्या करेंगे, ऐड करेंगे opening cash and cash equivalents. Check करो opening cash and cash equivalents कितना है, दो लाख है, तो दो लाख ऐड कर देंगे, तो दो लाख ऐड करो। ये एग्जाम में दस मार्क्स के लिए आता है इस तरह से। आप बताओ इजी है हार्ड Cash Flow Statement?
तो एकदम इजी है, six zero seven five double zero. तो अपने बीच में बहुत डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट सम्स भी किए। क्या लॉजिक था कि बीच में अपने डिफ़िकल्ट सम्स भी किए? तो सिंपल लॉजिक था कि अपने यदि बहुत डिफ़िकल्ट किया हुआ रहेगा तो कंसेप्ट क्लियर रहेगा, कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो कैसा भी सम्स आ जाए, चाहे जितना ही डिफ़िकल्ट पेपर क्यों ना आए, आपको एग्ज़ाम में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ये ध्यान रखना, एग्ज़ाम हमेशा आपसे ये एक्सपेक्ट करता है कि you are owning expert level knowledge, यानी आपको टीचर से कहीं पे भी कम नहीं आना चाहिए। इवन आपका स्पीड टीचर से ज़्यादा होना चाहिए। टीचर तो समझाते समझाते स्लो हो जाता है, पता ही नहीं चलता कि वो कब स्लो में चला गया, मतलब कि स्लो मोशन में जा चुका है। लेकिन स्टूडेंट के ऊपर ज़्यादा कंपटीशन है, ज़्यादा प्रेशर है। आ, पहले जो क्वेश्चन आता था 15 मार्क्स में, वही क्वेश्चन को अब 10 मार्क्स में वो लोग डाल दे रहे हैं। So they are putting the extra question, extra burden during the exam period और during the exam. So that's why वो आपको हैंडल करना आना चाहिए, and for that you need speed, and speed will come only with the practice. तो मैंने तो कोशिश किया कैश फ्लो का हर वेराइटीज़ कवर हो जाए, ठीक है। और अगले क्लास में नया चैप्टर के साथ फिर से मिलेंगे। Thank you, bye bye.